नमस्कार, जय हिंद साथियों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करते हैं सभी बेहतरीन होंगे, अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई को भी अच्छे सुचारू रूप से चला रहे होंगे। दोस्तों, मैं आपका अपना Vijay exam Kranti YouTube channel पर एक बार फिर से स्वागत करता हूं, दिल की गहराइयों से स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज हम एक बहुत ही अच्छा और प्यारा टॉपिक रीजनिंग का एक टॉपिक कवर करने वाले हैं, जहां से प्रत्येक एग्जाम के अंदर क्वेश्चंस देखे जाते हैं। आपने चाहे कौन सा भी एग्जाम दिया हो, रेलवे हो, बैंकिंग हो या hssc का कोई भी एग्जाम या स्टेट लेवल का कोई भी एग्जाम आप दे रहे हों, यहाँ से क्वेश्चंस अक्सर एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं। और ये एक ऐसा टॉपिक है, अगर आप इसको बार-बार रिवाइज नहीं करते समय से एग्जाम से पहले, तो क्वेश्चंस यहाँ से स्किप हो जाता है, यानी कि मिस होने के चांस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं या गलती करने के चांस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो घड़ी के अंदर पूरा टॉपिक हम इसके अंदर कवर करेंगे, एक एक जीरो से लेकर हीरो लेवल तक का हर एक क्वेश्चंस, हर वो टाइप कवर करेंगे मेरे भाई जो यहाँ से बन सकती है, और साथ में प्रैक्टिस सेशन लगाएंगे जो प्रीवियस ईयर के अंदर देखे गए हैं। तो दोस्तों, ज़्यादा समय ना लेते हुए हम घड़ी चैप्टर को आगे बढ़ाने का काम करेंगे भाई, ठीक है। आइए, आप सभी ने देखो घड़ी तो देखी होगी, घड़ी सभी ने देखी होगी और टाइम भी सभी ने देखना आता होगा, ठीक है। अगर मैं बात करता हूं मेरे भाई, घड़ी कैसे दिखाई देती है, ये देखिए, ये हमारी गोल गोल घड़ी है भाई, और हमारी गोल गोल घड़ी के अंदर तीन सुइयां होती है। तीन सुइयां कौन कौन सी होती है हमारी गोल गोल घड़ी के अंदर? एक मिनट वाली सुई होती है और एक घंटे वाली सुई होती है भाई। देखिए कैसे, ये इसका सेंटर है, ये मैंने मिनट वाली सुई बना दी भाई, और ये मैंने बना दी घंटे वाली सुई। आप सभी को पता होगा कि मिनट वाली सुई जो होती है वो थोड़ी सी बड़ी होती है, और जो घंटे वाली सुई होती है वो नॉर्मली मिनट वाली सुई की बजाय थोड़ी सी छोटी होती है। और कई कई घड़ियों में सुइयां आती ही नहीं, सिर्फ एक सुई दी जाती है, अंदाजे से टाइम का पता लगाया जा सकता है। या फिर कुछ क्लॉक्स होती है नंबर्स वाली होती हैं। मैं बात करेंगे हम यहाँ पे जो क्लॉक जो चैप्टर है इसमें जो घड़ी की बात होगी उसमें सुइयों वाली घड़ी की बात की जाएगी, ठीक है। अगर हम बात करते हैं मेरे भाई, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप सभी को पता होता है सबसे ऊपर बारह लिखा जाता है और सबसे नीचे छः होता है, और यहाँ पे साइड में दाहिने तरफ तीन और बाएं तरफ नौ होता है भाई, सभी को पता है। घड़ी के अंदर एक से लेकर लेकर बारह तक नंबर्स दिए हुए होते हैं और सभी के बीच का गैप डिग्री में अगर मैं बात करूं, सभी के बीच का गैप तीस तीस डिग्री होता है। अगर किसी को नहीं पता तो बिल्कुल मैं बेसिक से करवाऊंगा, इसको जीरो से लेकर करवाऊंगा, जिसको आता है वो शांति संयम बनाए रखे भाई, ठीक है। आप सभी को पता है घड़ी की सुइयां जो होती है तीन प्रकार की होती है, लेकिन मैंने यहाँ पर दो प्रकार की शो की हुई है। मैक्सिमम एग्जाम में क्वेश्चंस सेकंड वाली सुई पर नहीं बनता, मिनट और घंटे की सुई पर ही आपका क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं भाई, एक से लेकर बारह तक नंबर्स लिखे होते हैं। यहाँ पे मेरे भाई एक हुआ, यहाँ पे दो हुआ, यहाँ पे तीन हुआ, ऐसे ही चार पाँच, ये हो गया भाई छः, ये हो गया सात आठ, ये हो गया नौ, दस और ग्यारह। बिल्कुल स्लो स्लो आपने पढ़ना है और साथ साथ में आपको नोट्स भी बनाने हैं, क्योंकि यहाँ पर ऐसी कोई टाइप नहीं होगी जो हम मिस करेंगे। जीरो से लेकर बिल्कुल लास्ट तक आपको लेकर जाकर मैं छोड़ूंगा। अगर हम एंगल की बात कर लेते हैं मेरे भाई, थोड़ा सा एंगल सर घड़ी में किस प्रकार बनता है, देखिए आप सभी को पता है, क्या पता है, जब इस टाइप से ये इसका बेस है, ये इसकी हाइट है, जब घड़ी की सुइयां ऐसे होती है तो बीच के अंदर 90 डिग्री का एंगल होता है मेरे भाई। कितना होता है? 90 डिग्री। जब घड़ी की सुई बिल्कुल खड़ी होती है और घंटे वाली सुई बिल्कुल बेस पे होती है तो एंगल जो बनता है वहां पे 90 डिग्री का बनता है, 90 डिग्री। और आपको एक चीज का भी पता होगा, जब हमारे पास कोई सर्कल होता है, जब हमारे पास कोई सर्कल होता है मेरे भाई, सर्कल जैसे कि ये है, और सर्कल के अंदर जो टोटल जो एंगल बनता है वो 360 डिग्री का बनता है। कितने डिग्री का? अगर हम ऐसे खड़े हैं और ऐसे कंप्लीट घूम जाएं, ऐसे कंप्लीट घूम जाने का मतलब ये है कि हम 360 डिग्री पे घूम गए हैं। अगर हम सामने खड़े हैं और हमने दाहिनी तरफ या बाईं तरफ घूम जाते हैं, ऐसे खड़े हैं और ऐसे घूम गए, इसका मतलब हमने क्या किया मेरे भाई, इसका मतलब हम 90 डिग्री पर घूम चुके हैं। ऐसे ही इस एंगल की अगर मैं बात करता हूं तो ये एंगल कितना हुआ, 90 डिग्री का। ये एंगल मेरे भाई 90 डिग्री का होता है। अब देखिए मैंने बताया, देखिए गैप इसके अंदर 12 से 3 के बीच टोटल 3 गैप हुए, 12 से 1, 1 से 2, 2 से 3, 3 गैप जो हुए 90 डिग्री का एंगल बना। तो मैं ये भी कह सकता हूं कि 90 को अगर मैं 3 से भाग कर दूं मेरे भाई, 90 को 3 से भाग करेंगे तो 30 डिग्री आएगा, यानी कि प्रत्येक गैप 30-30 डिग्री का रहा होगा। प्रत्येक गैप कितने कितने डिग्री का, 30-30 डिग्री का। ये गैप हुआ भाई और ये गैप हुआ, प्रत्येक गैप कितने कितने डिग्री का है भाई, 30-30 डिग्री का होगा। प्रत्येक गैप 30-30 डिग्री का।
एक गैप 30 डिग्री का और टोटल हमारे जो गैप बने हैं वो 12 हो गए। 12 गुणा 30 करेंगे 360, 360 डिग्री हमारा टोटल एंगल हुआ। जब 360 को एक एक में डिवाइड करेंगे कितना हो गया भाई, एक गैप हमारा हुआ 30 डिग्री का। क्लियर है? यहां तक बताओ कोई दिक्कत परेशानी हुई हो तो मेरे भाई, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं भाई मिनट वाली सुई कैसे चलती है और घंटे वाली सुई कैसे चलती है। क्लियर है? मिनट वाली और घंटे वाली सुइयां कैसे चलती है। थोड़ा सा आगे चल लेते हैं। देखिए, नमस्कार सर। देखो भाई थोड़ा सा कलर चेंज कर लेते हैं। इसके अंदर मैंने क्या लिखा है, मिनट वाली सुई एक घंटे में 360 डिग्री का, मक्खी आ गई, मक्खी मक्खी मक्खी, बैठो सर। मिनट वाली सुई एक घंटे में 360 डिग्री का कोण बनाती है और मिनट वाली सुई एक मिनट में 6 डिग्री का कोण बनाती है। मैंने ये बात लिखी है। यहां पर दोबारा मैं एक फॉर्मेशन कर लेता हूं किसकी, क्लॉक की। ये मैंने क्लॉक यहां पे ले ली भाई, यहां पे क्लॉक ली और हम कहते हैं मिनट वाली सुई एक मिनट में 6 डिग्री का कोण बनाती है। ये देखो भाई, ये मैंने ले ली यहां पर मिनट वाली सुई, ठीक है। और दूसरी सुई मैं लेता हूं यहां पे, कोई भी मान के चलो घंटे वाली ले लिया कोई भी, ठीक है। यहां पे मैंने 12 लिखा और यहां पे लिखा मेरे भाई 3, ठीक है। अब एक बात बताइए आप, मैंने बताया था कि इसके अंदर 3 गैप है और 3 गैप कौन कौन से हैं, एक तो हमारा एक वाला हुआ, एक दो और एक 3, ठीक है। और सभी का जो एंगल बनेगा यहाँ पर एंगल 30-30 डिग्री का बनता है प्रत्येक गैप के अंदर। और आपको पता होगा क्या ये जो गैप है हमारा क्या है, मक्खी बैटरी, ये हमारा गैप कितना होता है 30 डिग्री का। अब आप एक बात बताइए, नॉर्मली आपको पता होगा जो मिनट वाली सुई है वो जब 12 से 1 पर आ जाती है तो इसका मतलब 5 मिनट कवर कर दिए होंगे, या फिर 1 से 2 पर आ जाती है तो 10 मिनट कवर कर दिए, जब 12 से 3 पर आ जाती है तो 15 मिनट हो गए, ये सभी को पता है। और जैसे ही हमारे पूरे 60 मिनट हो जाते हैं तो मिनट वाली सुई घूम के वापस 12 पर आ जाएगी। यहाँ पर 12 पर थी मिनट वाली सुई घूमी और 12 पर वापस आ गई, इसका मतलब उसने 1 घंटा कवर कर लिया होगा, ठीक है। यानी कि 60 मिनट में क्या बताया भाई, 60 मिनट में 360 डिग्री जाती है। कौन सी, मिनट हैंड की बात कर रहा हूं मैं, मैं मिनट हैंड का मतलब मिनट वाली सुई भाई, ठीक है। अगर एक मिनट की बात करें तो 360 भाग में 60 होगा, तो कितना हुआ भाई, साठ, सॉरी छः, छः डिग्री भाई, ठीक है। इसका मतलब मिनट वाली जो भी सुई होती है वो एक मिनट में छः डिग्री कवर करती है। एक मिनट में छः डिग्री, दूसरे मिनट में बारह, तीसरे में अट्ठारह, ऐसे चलती चलती पाँच मिनट में तीस हो जाएगी और पूरी साठ मिनट के अंदर तीन सौ साठ डिग्री वो कवर कर लेगी, ठीक है। ये देखिए यही चीजें हमने यहाँ पर लिखी है कि मिनट वाली सुई एक मिनट के अंदर छह डिग्री का कोण बनाती है, ठीक है। और मिनट वाली सुई एक घंटे में तीन सौ साठ डिग्री का, जैसे ही एक घंटा कवर होता है पूरी रोटेशन का हमारा कवर कर लेती है और कवर करते हुए पूरा तीन सौ साठ डिग्री घूम जाएगी भाई। जैसे यहाँ पे मिनट वाली सुई है तो पूरी घूम गई वो तीन सौ साठ डिग्री, कितने समय में, एक घंटे के अंदर घूमेगी भाई, ठीक है। थोड़ा सा आगे चलते हैं, थोड़ा सा आगे चलें, अब बात कर लेते हैं भाई घंटे वाली सुई की, ठीक है। घंटे वाली सुई हमें क्या कहती है, एक मिनट में आधा डिग्री कोण बनाती है। वो एक मिनट में आधा डिग्री कैसे बनाती, उसने कितना बना था, छह डिग्री, छह डिग्री एक मिनट में, लेकिन घंटे वाली कैसे, एक मिनट में सिर्फ आधा डिग्री। ऐसा क्यों, देखिए जब घंटे वाली सुई है बारह पर है, बारह से वापस बारह पर कब आएगी, अब रात के बारह है, दिन में वापस बारह पर आएगी, बारह बजे, कितने समय में, बारह घंटे में, बारह घंटे में घूम के आएगी। और कितने डिग्री घूमेगी, तीन सौ साठ डिग्री, कितने डिग्री, तीन सौ साठ डिग्री। यानी कि जो घंटे वाली सुई है, या फिर इसको मैं लिखूंगा भाई होवर हैंड है, जो होवर हैंड या घंटे की सुई है, घंटे की सुई मेरे भाई क्या है, बारह घंटे में कितने डिग्री जाएगी, तीन सौ साठ डिग्री। बारह घंटे में कितनी जाएगी, तीन सौ साठ डिग्री। या फिर बारह घंटे को अगर मैं मिनट में कवर करूं, मिनट बनाऊंगा तो एक घंटे में साठ मिनट होती है भाई, बारह छीक बहत्तर, सात सौ बीस मिनट, यानी कि तीन सौ साठ डिग्री घूमने में इसको समय कितना लगता है भाई, सात सौ बीस मिनट। वो अगर एक मिनट की बात करूं मेरे भाई, एक मिनट के अंदर कितना होगा, तीन सौ साठ भाग में सात सौ बीस करेंगे, ये आ गया भाई आधा डिग्री। ये बात आपको नोट करनी है, याद करनी है। क्या याद करना है कि जो घंटे वाली सुई होती है वो एक मिनट में सिर्फ आधा डिग्री चल पाएगी। कितनी, सिर्फ आधा डिग्री, ठीक है। और घंटे वाली सुई मेरे भाई कितनी, घंटे वाली सुई आधा डिग्री और मिनट वाली छह डिग्री चल पाएगी, ठीक है। अब देखिए घंटे वाली सुई बारह घंटे में तीन सौ साठ डिग्री का कोण बनाती है, इसको पूरे बारह घंटे लग जाएंगे राउंड क्लॉक कवर करने में, और मिनट वाली सुई जो एक घंटे में पूरी घूम जाती है। क्लियर है। अब यहां से आपने क्या देखा मेरे भाई, यहां से आपने क्या देखा, ये देखिए मिनट की सुई घंटे वाली सुई से साढ़े पांच डिग्री ज्यादा चलती है, ज्यादा ही तो चलेगी। मिनट की सुई घंटे वाली सुई से साढ़े पांच डिग्री ज्यादा चलती, कितने समय में? एक मिनट में। यहां पे लिख लेना एक मिनट में। क्यों? क्योंकि वो तो छह डिग्री बना लेती है और ये कितना बनाती है? सिर्फ आधा डिग्री। कितने डिग्री ज्यादा चली भाई? साढ़े पांच डिग्री ज्यादा चल गई। ठीक है, जैसे कि अगर मैं फिगर से इसकी बात करूं मेरे भाई, फिगर से अगर इसकी बात करूं, देखिए ये हमें क्या कहता है, देखिए मान के चलो ये बज गए बारह, ये बज गए भाई बारह, पूरे बारह बजे। मिनट वाली सुई भी बारह पे थी, घंटे वाली सुई भी बारह पे थी। जैसे ही पांच मिनट हुए, पांच मिनट होते ही मेरे भाई क्या हुआ, जो मिनट वाली सुई थी वो कहाँ आ गई? एक पर आ गई। भाई पांच मिनट के अंदर ही घूम जाएगी, एक पर आ जाएगी, क्योंकि तीस डिग्री वो कवर कर लेगी, एक मिनट में छह डिग्री करेगी तो पांच मिनट में पूरी आ जाएगी। अब जैसे ही घंटे वाली सुई की अगर हम बात करें मेरे भाई, घंटे वाली सुई तो थोड़ी सी आगे आएगी। कितनी आगे? बिल्कुल थोड़ी सी आगे आएगी। थोड़ी सी आगे आने का मतलब कितना है? थोड़ी सी आगे आने का मतलब है सिर्फ आधा डिग्री। ठीक है, आधा डिग्री कितने समय में? कितने समय में मेरे भाई? एक मिनट में आधा डिग्री। ठीक है, अब देखिए इनके बीच का जो गैप है ना वो कितने डिग्री होगा? साढ़े पांच डिग्री। एक मिनट की बात कर रहा हूं मेरे भाई, एक मिनट में। ठीक है, ये पांच, देखिए इनमें एक सुई घंटे वाली है, एक सुई मिनट वाली है। मिनट वाली सुई एक मिनट में छह डिग्री आगे आएगी और घंटे वाली थोड़ी सी आगे सरक के आएगी आधा डिग्री। इनके बीच का जो गैप होगा ना, ये जो गैप होगा वो कितना होगा मेरे भाई? ये जो गैप होगा वो साढ़े पांच डिग्री का होगा। ये चीज क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है। सर एक फास्ट कार्ड लगा दो ना, मच्छर मक्खी बहुत ज्यादा है। ठीक है, आगे देखिए इसने क्या बोला। इसने कहा है कि मिनट की सुई घंटे वाली सुई से बारह गुना तेज चलती। ये बातें नोट करने की मैंने डिटो लिखी हुई है, एग्जाम में डायरेक्ट आ जाएंगी कि भाई कितना तेज चलती है, साढ़े पांच डिग्री ज्यादा चलती है और तेज बारह गुना चलती है। ज्यादा की बात करें, गैप की अगर बात करता है साढ़े पांच डिग्री, तेज की बात कर रहा है यहाँ पे। देखिए तेज कैसे कहेगा भाई, तीन सौ साठ डिग्री मिनट की बात कर रहा हूं, मिनट हैंड।
और ये मैंने लिख ली होवर हैंड। एक बात देखिए, ये तो एक मिनट में आधा डिग्री चलती है, ये एक मिनट में कितना चलती है भाई? छह डिग्री चलती है। आधा डिग्री और छह डिग्री का अगर गैप की बात करूं या फिर मल्टीप्लाई की बात करूं, कितनी होगी भाई? बारह गुना। कितनी होगी? बारह गुना। यानी कि जो मिनट वाली सुई घंटे वाली सुई से बारह गुना तेज चलती है। क्लियर है बात? या फिर ऐसे बोल लें कि भाई वो तो साठ मिनट के अंदर, कितने? साठ मिनट के अंदर तीन सौ साठ डिग्री बनाती है, और ये बारह घंटे के अंदर तीन सौ साठ डिग्री बनाती। कितने भाई? बारह घंटे। साठ मिनट का मतलब क्या है? एक घंटा। यहां पर देखिए कितने गुना तेज, बारह गुना तेज चलती है भाई, ठीक है। तो मिनट की सुई है जो घंटे वाली सुई से बारह गुना तेज चलेगी, इसमें कोई डाउट नहीं है। यहां तक चीजें समझ में आई है या नहीं? मैं बिल्कुल बेस से करवा रहा हूं, धीरे धीरे करवा रहा हूं मेरे भाई, क्योंकि मुझे पता है कुछ स्टूडेंट्स ने बिल्कुल अच्छे से किया भी होगा, वो सोच रहे होंगे कि इतनी धीरे धीरे क्यों चल रहे हैं। बिल्कुल बेस से चलेंगे, समय चाहे कितना लग जाए, हमें सीखना एक बार होता है। हमें ऐसा नहीं करना कि हर बार हम क्लॉक को उठा लेंगे और उसी पे टाइम खराब करते जाएंगे। एक बार सीखो, अच्छे से सीखो, जीरो से सीखो और लास्ट तक सीखो भाई, ठीक है। अब देखिए बात कर लेते हैं हम सेकंड वाली सुई की। सेकंड वाली सुई एक सेकंड में छह डिग्री चलती है। कितने डिग्री? छह डिग्री एक सेकंड में, और एक मिनट में तीन सौ साठ डिग्री चलती है, जबकि मिनट वाली साठ मिनट में तीन सौ साठ डिग्री चल पाती है। हमने बताया था, देखिए जब हम कोई भी क्लॉक लेते हैं, सेकंड वाली सुई से ज़्यादातर क्वेश्चंस नहीं बनते, फिर भी आपको पता होना चाहिए। सेकंड वाली सुई जो बारह पे है और वापस बारह पर आने में कितना समय लेगी आपको पता है? क्या पता है अभी एक मिनट के अंदर पूरी घूम जाएगी। जब एक मिनट के अंदर, एक मिनट में ही पूरा राउंड ले लेती है तीन सौ साठ डिग्री का भाई, ठीक है। एक मिनट में कितने सेकंड होती है? साठ सेकंड, और साठ सेकंड के अंदर ही वो तीन सौ साठ डिग्री चली जाती है। तो एक सेकंड में क्या होगा? एक सेकंड में कितने डिग्री? छह डिग्री। यहां से देखिए आप, और यही चीज मैंने ऊपर लिखी है, सेकंड वाली सुई एक सेकंड में छह डिग्री चलती है, ठीक है, और एक मिनट में तीन सौ साठ डिग्री चलेगी। कितना? एक मिनट में। ये रहा, एक मिनट में तीन सौ साठ डिग्री चलती है। क्लियर है बात? इससे आगे देखिए हमारा क्या कहता है, सेकंड वाली सुई मिनट वाली सुई से साठ गुना तेज चलती है। क्या भाई? सेकंड वाली सुई मिनट वाली सुई से साठ गुना तेज चलती है। और साठ गुना तेज कैसे चलती है देखिए, अभी देखिए पीछे हमने क्या लिखा है, ये लिखा है कि एक मिनट में तीन सौ साठ डिग्री, एक मिनट में तीन सौ साठ डिग्री, क्लियर है। अब और जो घंटे सॉरी मिनट वाली सुई है जो, वो 60 मिनट में। इसमें कोई डाउट है क्या? देखिए ये तो एक मिनट में 360 डिग्री है, 60 मिनट में 360 डिग्री, ये मिनट वाली देखिए पूरे जब पूरा एक घंटा हो जाएगा तभी 360 जाएगी। अभी गुणा की अगर बात करते हैं मेरे भाई, कितने गुणा गुणा तेज चली ये एक मिनट से 60 मिनट यानी कि 60 गुणा तेज होगी। कितने गुणा? 60 गुणा तेज होगी। ये चीजें आपको याद करनी है और सीखनी भी है। डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाएगा भाई, मिनट वाली सुई है जो, सॉरी सेकंड वाली सुई मिनट वाली सुई से कितने गुना तेज चलती है? 60 गुना तेज चलती है, ठीक है। और सेकंड वाली सुई है जो घंटे वाली सुई से कितने गुना तेज चलती है? 720 गुना। ये चीजें आपको निकाल के देखनी है। 720 मैंने यहाँ पे क्यों लिखा भाई, देखना है आपको 720 क्यों लिखा, मतलब ठीक है। अब थोड़ा सा आगे चलते हैं। क्वेश्चन आ गया हमारा, क्वेश्चन स्टार्ट हुए यहां से, उन्हीं पर बेस होगा जो मैंने यहां तक अभी तक सिखाया है, जो चीजें सिखाई गई है उन्हीं पर बेस्ड क्वेश्चन है। क्या 30 मिनट में मिनट की सुई घंटे की सुई से कितनी दूरी अधिक तय करती है? यहां पर दूरी का मतलब है मेरे भाई कोणीय दूरी। दूरी का मतलब क्या है? कोणीय दूरी की बात करा भाई, एंगुलर डिस्टेंस की बात करा, कोणीय दूरी की। कितनी अधिक दूरी तय करती है? आपको पता है एक मिनट के अंदर वो साढ़े पांच डिग्री ज्यादा चलती है। ये बात हमने पीछे भी सीखी है। एक मिनट के अंदर जब साढ़े पांच डिग्री ज्यादा चलेगी मिनट वाली सुई, तो मेरे भाई तीस मिनट के अंदर कितनी होगी? तीस से गुणा कर देंगे। क्लियर है? पांच दूनी दस और एक ग्यारह, ग्यारह बटे दो, ये हो गया भाई तीस, पंद्रह, कितना होगा भाई एक सौ पैंसठ डिग्री, ठीक है। तो हमारी जो तीस मिनट में मिनट की सुई है जो घंटे वाली सुई से मेरे भाई कितनी ज्यादा चलेगी, कितनी चलेगी? एक सौ पैंसठ डिग्री अधिक दूरी तय कर लेगी, क्योंकि एक मिनट में ही वो साढ़े पांच डिग्री ज्यादा चली जाती है। ये चीजें यहां पर क्लियर हुई। हर एक चीज हर एक टाइप करवाऊंगा मैं बिल्कुल धीरे धीरे से। सौ मिनट में मिनट की सुई, सी की जगह क्या आएगा भाई? सुई आएगा। सौ मिनट में मिनट की सुई घंटे की सुई से कितने अधिक दूरी तय करती है? अधिक की बात हो रहा है तो आपको पता है एक मिनट में कितनी है? साढ़े पांच डिग्री है। एक मिनट में क्या है भाई? साढ़े पांच डिग्री, ठीक है भाई। और सौ मिनट की बात है तो सौ से गुणा कर देंगे, बात वही है, पांच दूनी दस एक ग्यारह, ग्यारह बटे दो गुणा सौ करेंगे, कितना होगा? पचास, पांच फाइव जीरो। तो क्या आया भाई? कितनी अधिक दूरी तय करेगी? साढ़े पांच सौ डिग्री आगे चली जाएगी। साढ़े पांच सौ डिग्री का मतलब क्या? तीन सौ साठ का एक राउंड आगे लेकर के पूरा कवर करके फिर आगे चली जाएगी, ठीक है। आगे चलें, मिनट की सुई द्वारा दो सोलह से दो छत्तीस तक तय की गई कोणीय दूरी ज्ञात कीजिए। यहां पर अब कम या ज्यादा की बात नहीं कर रहा, यहां पर अधिक की बात नहीं कर रहा, अब सिर्फ मिनट वाली सुई की बात हुई है, यहां पे घंटे वाली सुई का कोई जिक्र यहां पर नहीं किया गया है। जब यहां पर घंटे वाली सुई का जिक्र ही नहीं किया गया मेरे भाई, तो हम बात करेंगे सिर्फ मिनट वाली सुई की। और मिनट वाली सुई हमें क्या कहती है, ये कहती है कि मैं एक मिनट में, एक मिनट में भाई छह डिग्री चलूंगी। ये कौन कहता है, ये मिनट वाली सुई कहती है कि एक मिनट में सर छह डिग्री चलना है। जब एक मिनट में ये छह डिग्री चलेगी भाई, तो दो सोलह से दो छत्तीस तक कितनी मिनट हुई, बीस मिनट। अब एक मिनट में छह डिग्री जाएगी तो बीस मिनट में कितनी जाएगी, बीस मिनट में गुणा छह कर देंगे, एक सौ बीस डिग्री। ठीक है, मिनट वाली सुई है जो यहां पर एक सौ बीस डिग्री डिस्टेंस तय कर लेगी, कब से कब तक, दो सोलह से दो छत्तीस तक। कोई डिस्टेंस में कोई दिक्कत, कोई दिक्कत परेशानी कोणीय दूरी निकालने में हो तो बताओ। अगर यहीं पर बात करता दो सोलह से दो छत्तीस तक मिनट वाली सुई घंटे वाली सुई से कितनी ज्यादा तेज चलेगी, तेज की अगर बात होती है या फिर अधिक कोणीय दूरी की बात करता है तो यहां पर हम साढ़े पांच से गुणा करते हैं, फिर हम छह से गुणा नहीं करेंगे। चीजें आपको समझ में आ रही होंगी। आगे देखिए भाई, मिनट की सुई द्वारा दो घंटे और बीस मिनट में तय की गई कोणीय दूरी ज्ञात कीजिए। दो घंटे बीस मिनट का मतलब क्या भाई, सभी को मिनट में हम कवर कर लेंगे, सभी को क्या करेंगे, मिनट में कवर कर लेंगे। दो घंटे में दो घंटे प्लस बीस मिनट, दो घंटे का मतलब भी क्या है भाई, एक सौ बीस मिनट है, एक घंटे में साठ मिनट प्लस बीस मिनट, ये हमारी जो टोटल हुई मेरे भाई एक सौ चालीस मिनट हुई। और आपको पता है अभी एक मिनट के अंदर, एक मिनट के अंदर छह डिग्री जाती है, तो हमारे एक सौ चालीस मिनट के अंदर क्या होगी भाई, छह से गुणा कर देंगे। मिनट वाली सुई की बात हो रही है, ठीक है भाई, छह चौका चौबीस, छह कम छह, छह और दो आठ, ये हो गया भाई एक सौ चालीस डिग्री। कोणीय दूरी एक सौ चालीस डिग्री होगी। ये चीजें बिल्कुल आपको समझ में आ रही होंगी, बिल्कुल आसान तरीके से, बिल्कुल शॉर्ट तरीके से, बिल्कुल धीरे धीरे स्लोली स्लोली हम आगे बढ़ने का काम करेंगे। भागकर नहीं जाना है, छोड़कर नहीं जाना है अगर आपको कुछ सीखना है तो, ठीक है। हमने भी इसके ऊपर बहुत मेहनत की है। सुबह नौ अट्ठाईस से दो बीस बजे तक घंटे की सुई द्वारा तय की गई कोणीय दूरी ज्ञात कीजिए। सेम सेम क्वेश्चन है भाई, आगे पीछे हो गया थोड़ा सा। नौ अट्ठाईस से दो बीस तक अब आप ये देखेंगे कि मेरे भाई कितना समय बना, कितने घंटे बने, ठीक है। कितने घंटे कैसे देखेंगे, आपको पता है नौ अट्ठाईस से दो बीस तक कितनी मिनट हुई, पहले घंटे देखें, घंटे निकालें, घंटों को आप गुणा कीजिए। देखिए करवाई देता हूं थोड़ा सा।
ये हो गया भाई नौ अट्ठाईस, ये हो गया दो बीस, ये हो गया दो बीस। अब देखिए अगर हम नौ दो अट्ठाईस ले लेते हैं, यहाँ फिर दो अट्ठाईस ले लेते तो हमारे पांच घंटे बन जाते, पांच घंटे बन जाते ना भाई, पांच घंटे बन जाते। कब तक, कब तक, दो अट्ठाईस तक हमारे पांच घंटे बन जाते, ठीक है। पांच घंटे में से लेकिन नौ अट्ठाईस नहीं, आठ मिनट कम है। आठ मिनट कम का मतलब क्या है यहाँ पर मेरे भाई, चार घंटे बने, चार घंटे और हमारी आठ मिनट कम है, यानी कि बावन मिनट बनी। यही हुआ ना, चार घंटे बावन मिनट बनी, ठीक है। अब चार घंटे में मिनट कितनी होती है, साठ से गुणा करेंगे, साठ गुणा चार प्लस बावन, छः चौका चौबीस, दो सौ चालीस प्लस बावन, दो सौ बानवे मिनट बनी भाई। अब हमें निकालना क्या है, कोणीय दूरी निकालनी है। मिनट वाली सुई की बात कर रहा है तो मिनट वाली सुई की बात करेंगे, सॉरी घंटे की सुई दी हुई थी भाई, घंटे की सुई दी है, घंटे की सुई दी है तो दो सौ बानवे मिनट में घंटे वाली सुई निकालने के लिए हम सिर्फ आधा से गुणा करेंगे, एक बटे दो से गुणा करेंगे। अगर यहाँ पे मिनट देता तो छह से गुणा करते। अब यहाँ पे घंटा दिया है तो आपको पता है वो भाई एक मिनट के अंदर सिर्फ आधा डिग्री चलती है। जब आधा डिग्री चलेगी तो हम किससे गुणा करेंगे, सिर्फ आप से गुणा करेंगे, दो सौ बानवे गुणा में आधा डिग्री, ठीक है भाई। देखिए दो एकम दो, दो चौके आठ, दो छक्के बारह, तो हमारा जो आंसर आने वाला है यहाँ पे एक सौ छियालीस डिग्री आंसर आएगा। क्लियर है? तो यहाँ पर चीजें क्लियर हुई या नहीं हुई बताइए जरा, बताइए जरा भाई। अभी थोड़ा सा आगे चलेंगे हम, अभी एक मिनट ब्रेक भाई, यहाँ तक कवर कीजिए आप।
तो आपने यहाँ तक चीज़ें सारी कवर कर ली होंगी। बिल्कुल धीरे धीरे हमने सीखा है। यहाँ पर सिर्फ यही कॉन्सेप्ट सीखा था। क्या सीखा था कि मिनट वाली सुई और घंटे वाली सुई कितने डिग्री का एंगल बनाती है एक मिनट के अंदर, कितनी तेज चलती है और कितनी अधिक कोणीय दूरी तय करती है। ये चीज़ें हमने सीखी थी। अब हमारा थोड़ा सा आगे चलते हैं और आगे चलना क्या बताया भाई, घड़ी की सुइयों के बीच कोण निकालने का फॉर्मूला व ट्रिक। हमारे पास फॉर्मूला भी होगा और हम ट्रिक से भी करने की कोशिश करेंगे बिना फॉर्मूले के भी। एंगल वाला क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में देखने को मिल जाता है। देखिए मैंने यहाँ पर क्या लिखा है, यहाँ पर हमने देखिए कोण निकालने के लिए यदि मिनट और घंटे वाली सुई की स्थिति के बीच का अंतर पॉजिटिव है तो उत्तर देने के लिए दिए गए मिनट का आधा जोड़ दें, यदि नकारात्मक तो आधा घटा दें। ये ट्रिक क्या कहती है मैं आपको समझाऊंगा, आपको समझ में नहीं आई होगी ये क्या कहना चाहता है। ये कहना ये चाहता है, जैसे कि मैं यहाँ पर समय लिखता हूं भाई चार बजकर तीस मिनट, ये हमारा समय है, एएम हो या फिर पीएम हो, कुछ भी आपको दिया मिले। आपको क्वेश्चंस किस प्रकार आएगा, सुबह चार बजकर तीस मिनट पर घंटे और मिनट की सुई के बीच का कोण याद कीजिए, यानी कि जब वो सुइयां इस एंगल पर होती हैं तो वो कौन सा कितने डिग्री का कोण बनाती है। देखिए कैसे, ये भाई मैंने चार लिया, आपको पता है ये तीन हुआ, ये चार हुआ। चार बजकर तीस मिनट की बात ये कर रहा है। चार बजकर तीस मिनट का मतलब क्या है मेरे भाई कि जो मिनट वाली सुई है वो छह पर होगी और ये कितने डिग्री पर होगी, ये चार और पांच के बीच होगी घंटे वाली सुई। यही होगा ना, चार बजकर तीस मिनट का मतलब यही है कि घंटे वाली जो मिनट वाली सुई वो छह पर जा चुकी होगी और जो घंटे वाली सुई है चार से आगे खसक चुकी होगी, आधा घंटा कवर कर चुकी होगी, चार और पांच के बीच में होगी, यही होगा। और आपसे पूछा गया है कि इनके बीच का एंगल क्या होगा, यानी कि ये एंगल आपको निकालना होता है, ठीक है। और हमारी ट्रिक क्या कहती है कि कोण निकालने के लिए यदि मिनट और घंटे वाली सुई की स्थिति के बीच का अंतर, स्थिति का मतलब क्या कहना चाहता है, स्थिति का मतलब ये कहता है मेरे भाई यहाँ पर, ये तो सुई कितने पर होगी, चार पर, और ये सुई कितने पर होगी भाई, छह पर। एक सुई चार पर होगी, एक छह पर।
यानी कि चार से थोड़ा सा आगे चलेगा, लेकिन जो यहाँ पर, यहाँ की बात कर रहा हूं, यहाँ की स्थिति की बात कर रहा हूं मैं, ये कितने पर होगी मेरे भाई? छह पर। अब इनके बीच का गैप है जो पॉजिटिव है या नेगेटिव है, इनके बीच का गैप है जो पॉजिटिव है या नेगेटिव है, तो आप कहेंगे सर ये हो गया नेगेटिव, ये क्या हो गया भाई? नेगेटिव। चार में से छह जाएगा मेरे भाई, चार में से छह जाएगा, क्या आएगा? माइनस के दो आएगा, माइनस के दो आएगा ना। अब आगे हमारी ट्रिक ये कहती है, हमारी ट्रिक क्या कहती है, अब आपको एक चीज और पता होगी कि ये बारह है, ये एक है, ये दो है। जो एक गैप होता है हमारा, ये जो एक गैप होता है वो कितने डिग्री का होता है? तीस डिग्री का। एक गैप तीस डिग्री का, दो गैप साठ डिग्री की, तीन गैप नब्बे डिग्री के, ठीक है, क्लियर है ये चीजें। अब हमारे दो गैप बन गए यहाँ पे, दो गैप बनने का मतलब है हम तीस से गुणा कर देंगे, तीस से गुणा किया कितना आएगा भाई? साठ आएगा। अब बात क्या करता है ये, यदि नकारात्मक है तो आधा घटा दें। किसका आधा घटाना है? दिए गए मिनट का। मिनट कितनी दी गई है यहाँ पे? चार बरकर तीस मिनट है। तीस मिनट का आधा कितना होता है मेरे भाई? पंद्रह होता है। तो कितना आएगा? पैंतालीस डिग्री इसका आंसर आएगा भाई। कितना आएगा? पैंतालीस डिग्री। ये हमारी ट्रिक कहती है। हमारी ट्रिक बिल्कुल नॉर्मल है, हर एक टाइप का क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। कितना भी हार्ड, कितना भी आसान, कैसा भी क्वेश्चन आपको दिया हुआ मिले, यहाँ से आप आसानी से कर सकते हैं। आपको करना क्या है, ये पता करना है कि जो घंटे वाली सुई है या मिनट वाली सुई है उनके बीच की स्थिति का गैप पॉजिटिव है या नेगेटिव है, ठीक है। थोड़ा सा आगे चलते हैं और हम बताएंगे। देखिए भाई यहाँ पर सारी चीजें आपकी कवर हो जाएगी। घड़ी की सुइयों के बीच कोण ज्ञात करना जब छह बजकर पंद्रह मिनट होती है, जब छह बजकर पंद्रह मिनट होती है, देखिए यहाँ पर जब छह बजकर पंद्रह मिनट हुई, पंद्रह मिनट का अंदर सुई ये छह, छह बजकर पंद्रह का मतलब क्या है, ये जो घंटे वाली सुई है छह से थोड़ा सा आगे खिसक गई होगी, ठीक है, यही है ना भाई, ये छह बजकर पंद्रह मिनट है, ठीक है। जो मिनट वाली सुई है कितने पे आ गई होगी, मिनट वाली सुई ये तीन पर आ गई होगी, ये हमारा छः होगा, ये तीन पर आ गई होगी, यही है ना। ये हो गई हमारी स्थिति जान ली भाई, कौन सी सुई कहाँ पर है, मिनट वाली सुई कहाँ पर, घंटे वाली सुई कहाँ पर, ये हमने इसकी स्थिति जान ली। अब हमें क्या देखना है, इनके बीच का गैप देखना है, पॉजिटिव है या नेगेटिव है। हमें पता है इनके बीच का गैप कितना आया, तीन आया, तीन आया, पॉजिटिव आया तो गुणा किससे करेंगे, तीस से करेंगे। हर एक में गुणा तीस से करनी है। जो गैप, एक गैप होता है हमारा तीस के बराबर होता है, तो तीन गैप हमारे नब्बे के बराबर हो गए। अब अगर अंतर पॉजिटिव है, छह में से तीन गया, हमारा क्या बचेगा, तीन बचेगा, पॉजिटिव है तो इसमें से हम क्या करेंगे, इसका आधा जोड़ देंगे, और पंद्रह का आधा क्या होता है मेरे भाई, साढ़े सात होता है। तो नब्बे प्लस साढ़े सात कितना हो गया, ये हो गया सतानवे पॉइंट फाइव, यानी कि साढ़े सतानवे डिग्री का यहाँ पर कोण बनने वाला है। देखिए आपने एक चीज और देखी होगी, यहाँ पर नोट की होगी, अगर ये सीधा होता, ये बिल्कुल छह पर होती सुई, तो ये बीच का जो एंगल नब्बे डिग्री का हो जाता, लेकिन जो घंटे वाली सुई है वो पंद्रह मिनट आगे खिसक चुकी है छह से, छह से थोड़ा सा आगे चलेगी। छह से थोड़ा सा आगे जाने का मतलब क्या है, इसने साढ़े सात डिग्री का एंगल और कवर कर लिया। क्यों, जब मिनट वाली सुई पंद्रह पर आ गई, पंद्रह पर आई तो घंटे वाली सुई एक मिनट में आधा डिग्री तो चलेगी, और पंद्रह मिनट के अंदर उसने साढ़े सात डिग्री और कवर कर लिया, तो नब्बे और साढ़े सात कितना हो गया अभी, सतानवे पॉइंट पाँच डिग्री इसने कवर कर लिया। ऐसे ही यहाँ पर अब थोड़ा सा तेज तेज चलेंगे भाई, तेज तेज चलेंगे कैसे, नौ तीस पर है, ये नौ पर होगी, ये कितने पर होगी मेरे भाई, छह पर होगी। छह पर कैसे पता करा, ये छह पर कैसे हुई, अगर आपको तीस को पांच से भाग दे देना है, कितना आएगा, छह। यहां पर मिनट कुछ भी दी मिले, नौ बजकर तीस मिनट, पैंतीस मिनट, चालीस मिनट, पैंतालीस मिनट, छत्तीस, सत्ताईस, कुछ भी हो, उसको आप पांच से भाग करके देख सकते हैं कि उसकी स्थिति कहां रही होगी, कहां पर उसकी स्थिति है। नौ बजकर तीस मिनट है, नौ बजकर तीस मिनट का मतलब ये छह पर होगी। जब छह पर होगी, नौ और छह के बीच का अंतर कितना हो गया भाई, तीन का हुआ, तीन का हुआ, तीस से गुणा कर दे नब्बे हो जाएगा। अब अंतर पॉजिटिव तो इसका आधा इसमें हम जोड़ देंगे, पंद्रह इसके अंदर ऐड कर देंगे। आधा किसका ऐड करना है, जो मिनट दी हुई होती है उसका ही आधा आपको इसके अंदर जोड़ना होता है मेरे भाई, मेरे प्रिय दोस्त। नब्बे और पंद्रह कितना हो गया मेरे भाई, एक सौ पांच डिग्री, एक सौ पांच डिग्री हो गया। चीजें क्लियर है, बहुत आसान है। ऐसी ही इसमें बात करूं, ये दस पे है सुई, ये दस पर है, और ये कितने पर होगी, आठ पर होगी। आठ पंजा चालीस होता है, आठ पर होगी। बीच का गैप माइनस टू है, माइनस टू है तो दो गुणा तीस करेंगे साठ हो जाएगा, साठ डिग्री तो यहाँ से बन गया। अब माइनस करेंगे या पॉजिटिव करेंगे, प्लस करेंगे, माइनस करेंगे क्योंकि गैप माइनस में है। माइनस करेंगे, क्या माइनस करेंगे मेरे भाई, इसका आधा माइनस करेंगे जो मिनट का आधा है, तो कितना हो गया भाई, ये चालीस डिग्री कोण बनाएगी, ये चालीस डिग्री का कोण बनाएगी। हमारे पास फॉर्मूला भी है, फॉर्मूला भी आपको बताऊंगा अगर कोई भाई फॉर्मूले से करना चाहता है, ठीक है। लेकिन ये हमारी चीज़ें जो ट्रिक काम करती है वो हर एक जगह पे कारगर होगी, ऐसी कोई जगह नहीं है जहां पर ये ट्रिक काम नहीं करती, ठीक है। चाहे कितना कैसा भी एंगल आपको निकालना हो, हर एक जगह पे ये ट्रिक हमारी काम करेगी भाई, ठीक है। ऐसे ही तीन तीस की बात करता हूँ, ये तीन पे होगी और ये सुई कितने पे होगी भाई, छः पर होगी, छः पर होगी ना, मिनट वाली सुई छः पर होगी तभी तो हमारा साढ़े तीन बजेंगे। अब इनके गैप क्या है, माइनस में तीन है, माइनस है तो तीस से गुणा करेंगे नब्बे डिग्री तो हो गया, नब्बे डिग्री तो हो गया मेरे भाई, नब्बे डिग्री हो गया। और उसके बाद इसका आधा माइनस करेंगे, माइनस पंद्रह करेंगे तो कितना आंसर आएगा हमारा, सेवेंटी फाइव डिग्री, ठीक है। ये चीज़ें आपको नोट करनी है। आपको थोड़ा सा हार्ड लग सकता है, अजीब टाइप का लग सकता है, लेकिन जब आप प्रैक्टिस करने बैठेंगे तो मात्र या दो या तीन सेकंड के अंदर आपका क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा, चाहे एग्जाम में कैसा भी हार्ड से हार्ड क्वेश्चन क्यों न दिया मिले। लो जी, ये आ गया। घड़ी की सुइयों के बीच का कोण ज्ञात करना है और कोण ज्ञात करना हमने आपको सिखा दिया है। अगर मैं डायरेक्ट जिसको देखो भाई, जिसको ये चीज़ें ध्यान में नहीं रहती, हम डायरेक्ट भी इसको कर सकते हैं। डायरेक्ट कैसे करेंगे मेरे भाई, अगर बेसिक नॉलेज आपकी थोड़ी सी स्ट्रोंग है, अगर घड़ी के बारे में आप थोड़ा बहुत भी जानते हैं, चार बजकर तीस मिनट इसने दी है, चार बजकर तीस मिनट का मतलब क्या है, ये तीन हुआ, ये छः हुआ, ये चार और ये पाँच। देखो भाई, चार बजकर तीस मिनट का मतलब ये है कि जो सुई है वो यहाँ पर रही होगी और एक सुई यहाँ पर रही होगी। क्लियर है मेरे भाई? और आपको ये भी पता होगा, क्या पता होगा कि ये जो एक एंगल होता है ये तीस डिग्री का होता है। कितने डिग्री का? तीस डिग्री का। और ये भी कितने डिग्री का? तीस डिग्री का। लेकिन ये आधा दिया गया है, आधे पर है तो कितना होगा? पंद्रह ही डिग्री हो पाएगा। यानी कि यहां से यहां तक की अगर बात करें ये तीस डिग्री और ये कितना भाई पंद्रह डिग्री, तीस और पंद्रह कितना हो गया पैंतालीस डिग्री। यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर कितना आएगा भाई, पैंतालीस डिग्री ही आने वाला है। चार तीस की अगर बात करता हूं, ये चार पर हुआ, ये पर कितने पर हुआ, छह पर हुआ, ये छह पर हुआ, छह और चार का डिफरेंस कितना हो गया भाई, दो हो गया, माइनस का दो है ना, दो गुणा साठ, सॉरी दो गुणा तीस करेंगे, साठ डिग्री तो हो गया, लेकिन इसमें से माइनस करेंगे प्लस करेंगे, चार और छः माइनस में आया, माइनस में आया तो इसका आधा इसमें से माइनस करेंगे, माइनस करेंगे तो मेरे भाई क्या हुआ, 45 डिग्री हमारा आंसर आया। चीज़ें क्लियर है, चीज़ें बहुत आसान है, आसान हो या ना हो लेकिन आसान बनाना पड़ता है कामयाबी पाने के लिए। हम बिना गैप दिए हम थोड़ा थोड़ा आगे चलते जाएंगे भाई, थोड़ा थोड़ा आगे चलते जाएंगे। अब आप ये सोच रहे होंगे कि सर आपने तो क्वेश्चंस ऐसे लिख दिए कि जैसे मिनट में चार पच्चीस दे दिया, तीस दे दिया, चार बजकर पैंतीस दे दिया, ये तो पाँच से डायरेक्ट भाग हुए जा रहे हैं। हमें स्थिति का पता चल रहा है कि भाई सुई कितने पर होगी, यहाँ पर पाँच पर होगी, यहाँ पर छः पर होगी, यहाँ पर सात पर होगी। लेकिन तब क्या होगा जब हमारी सुइयाँ चौबीस पर है, छब्बीस पर है, बत्तीस पर है, सैंतीस पर है, उनचास पर है, तब हमारी ये यानी कि मिनट वाली सुई है जो अलग-अलग जगह पर है, तब हम क्वेश्चंस को कैसे सोल्व करेंगे। हम तब भी करेंगे बिल्कुल आसान तरीके से, इसी ट्रिक से हम सोल्व करेंगे। अब थोड़ा सा यहाँ पर बात कर लेते हैं, ये हमें क्या कहना चाहता है भाई, इन सभी पर कोण मिनट का आधा होगा। इन सभी पर यानी कि जब हमें ये समय दिया हुआ मिलता है, एक बजकर पाँच मिनट हो, दो बजकर दस मिनट हो, तीन बजकर पंद्रह, चार बजकर बीस, पाँच बजकर पच्चीस, और ऐसे ही दस, दस पचास होगा आगे, ऐसे ही चलता था, ग्यारह पचपन होगा, ठीक है। जब ये समय आपको दिए हुए मिलते हैं तो आपको बिना देखे, बिना सोचे, बिना समझे आपको कवर कर देना, क्या कर देना है, जो एंगल बनेगा यहाँ पर मिनट का आधा होगा। मिनट का आधा मतलब इसका आंसर दो पॉइंट पाँच होगा, इसका आधा पाँच होगा, इसका आंसर साढ़े सात डिग्री होगा, इसका आंसर दस डिग्री होगा, इसका आंसर साढ़े बारह डिग्री होगा, ये पंद्रह डिग्री होगा, ये साढ़े सत्रह डिग्री होगा मेरे भाई, और ये बीस डिग्री होगा, और ऐसे ही ये साढ़े बाईस डिग्री हो जाएगा। समझ रहे हो बात को? जब आपको ये टाइम दिया हुआ मिलता है, ये कैसे देखिए, एक गुणा पाँच, दो गुणा पाँच दस, तीन गुणा पाँच पंद्रह, चार गुणा पाँच बीस, पाँच गुणा पाँच पच्चीस, छः गुणा पाँच तीस, सात गुणा पाँच पैंतीस, आठ गुणा पाँच चालीस और नौ गुणा पाँच पैंतालीस, ऐसे ही दस गुणा पाँच दस पचास पर होगा और ग्यारह गुणा पाँच ग्यारह पचपन पर भी हमारा ऐसा ही मिलेगा। बताओ कोई डाउट हो तो यहाँ पर, कोई डाउट मेरे हिसाब से यहाँ पर नहीं होना चाहिए। अब ऐसा होता क्यों है सर, आपने ये बता दिया ऐसा होता है, लेकिन ये होता क्यों है, ये होता क्यों है मेरे भाई, ये बात आप ध्यान से देखिए। मैंने यहाँ पर एक बजकर पाँच मिनट लिखा, क्या लिखा, एक बजकर पाँच मिनट लिखा। एक पाँच का मतलब क्या है कि हमारी जो मिनट वाली सुई है वो हमारी एक पर आ चुकी होगी। कितने पर आ चुकी होगी, एक पर आ चुकी होगी भाई।
भाई ये मिनट वाली सुई है, ये तो पांच पर होगी, एक पर होगी, पांच मिनट होगी, लेकिन जो हमारी जो घंटे वाली सुई है, जो एक जो पांच मिनट में थोड़ी सी तो आगे खिसकी होगी, ढाई डिग्री तो आगे खिसकी होगी ना, थोड़ी सी आगे खिसक गई है। ये तो हमारी पांच पर हुई यानी कि एक पर होगी, पांच मिनट में एक पर होगी, लेकिन घंटे वाली सुई तो थोड़े से आगे खिसक गई होगी, और आगे कितनी खिसकी होगी, थोड़ा सा, कितना आगे आपको पता है घंटे वाली सुई एक मिनट के अंदर आधा डिग्री बनाती है, तो पांच मिनट के अंदर ढाई डिग्री आगे चली गई होगी। ठीक है, तो इनके बीच का जो गैप होने वाला है मेरे भाई, ये जो गैप है वो कितना होगा, वो ढाई डिग्री का होगा। ठीक है, ऐसे ही दो दस पर, दो दस का मतलब क्या है, दो दस पर यानी कि एक सुई जो मिनट वाली है वो तो दो पर होगी, और ये सुई थोड़ी सी आगे खिसक गई होगी, कितने डिग्री, दस डिग्री, सॉरी पांच डिग्री। क्यों, एक मिनट के अंदर आधा डिग्री, तो दस मिनट के अंदर पांच डिग्री आगे चली गई होगी। ठीक है, तो ये टाइम आपको नोट कर लेना है डायरेक्ट, अगर आपको दिखाई देता है तो फेंक के मारना है डायरेक्ट, जो समय आपको मिनट में दिया गया है उसका आधा ठोक देना है। क्लियर है चीजें? क्यों ना हम थोड़ा सा आगे चलें। ये लो भाई क्वेश्चंस आपके वे आगे जो आप सोच रहे थे, और सोच क्या रहे थे, जब हमें समय सर, जब हमें समय थोड़ा सा अजीब टाइप से दिया मिले, पूरा पूरा ना दे करके पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, देखिए पहले जितने भी समय दिए गए थे पाँच पाँच के गैप पे वो मिनट दी गई थी जो पाँच से कंप्लीट भाग हो जाती थी, और हमें पता चल जाता था कि अब मिनट वाली सुई कितने पर है, उस चीज़ का हमें पता चल जाता था। लेकिन हमें यहाँ पर नहीं पता चल रहा, हमें पता है भाई सात पंद्रह, सात पंद्रह का मतलब तो ये है कि मिनट वाली सुई तीन पर होगी, मिनट वाली सुई कहाँ पर होगी, तीन पर होगी। यहाँ पर तो एंगल हम आसानी से निकाल लेंगे, लेकिन जब सोलह पर होती है तब हमें कैसे पता चलेगा कि मिनट वाली सुई कहाँ पर होगी। तो यहाँ पर भी हम कैसे करेंगे मेरे भाई, यहाँ पर भी जैसे यहाँ पर सात बजकर सोलह मिनट दिया गया है, सात बजकर सोलह मिनट देने का मतलब क्या है, हमें ये तो पता चल गया घंटे वाली कितने पर होगी, सात पर। अब मिनट वाली कितने पर होगी ये जानने के लिए हम पांच से भाग कर देंगे। क्या कर देंगे, पांच से भाग। जैसे पीछे वाले में करते थे, पंद्रह को अगर पांच से भाग करते हैं तीन आता है, तीन ही आता है। और ऐसे ही अगर सोलह को भी मैं पांच से भाग करूंगा तो क्या आएगा, पांच तीय पंद्रह, पांच दूनी दस, तीन पॉइंट दो आएगा भाई। कितना आएगा, तीन पॉइंट दो। ठीक है, यानी कि ये सुई तो सात पर होगी, और ये कितने पर होगी? 3.2 पर होगी। कितने पर होगी मेरे भाई? 3.2 पर होगी। अब एक बात ध्यान से देखिए आप, 7 और 3.2 में जो डिफरेंस होता है, वो जो डिफरेंस होता है जैसे हमने पीछे किया था वैसे ही डिफरेंस यहाँ पे निकालना है। अंतर मेरे भाई कितना होगा? 3.8 का होगा। 3.8 का होगा ना, यही होगा। अब देखिए 3.8 का होगा तो जो अंतर है उसको हम 30 से गुणा भी करते थे, ठीक है। किससे गुणा करते थे? 30 से गुणा करते थे। और गुणा करने के बाद या तो हम प्लस करते थे या माइनस करते थे। क्या प्लस करते थे? जो मिनट है उसका आधा, मिनट है जो उसका आधा, मिनट 16 है उसका आधा 8 होगा, ठीक है। अब गुणा करेंगे, आठ तिया आठ तिया चौबीस, तीन तिया नौ दो ग्यारह, एक सौ चौदह आया, प्लस करेंगे 8, ये हो गया हमारा भाई 122 डिग्री। कितना हो गया? 122 डिग्री। हमारा एंगल कितना आया मेरे भाई? 122 डिग्री आया। यहाँ से ऐसे एंगल यहाँ पर निकालने हैं, लेकिन सभी सुख शांति रहा तो एग्जामिनर ऐसा क्वेश्चन देगा जिसमें डायरेक्ट आपको पता चल जाएगा कि भाई सुई कितने पर है, 3 पर है, 4 पर है, 5 पर है, 6 पर, कितने पर है, ठीक है। अब देखिए एक चीज और मैं आपको बताना चाहूंगा यहाँ पर, क्या यहां पर देखिए भाई, ये सुई 7 पर है, ये सुई कितने पर है? 3 पर, ये 7 पर है, ये 3 पर है। इनका गैप कितना हुआ? 4 का। 4 का गैप हुआ, 30 से गुणा करेंगे, 30 से गुणा करेंगे और प्लस क्या करेंगे? प्लस करेंगे इसका आधा, यानी कि 7.5। कितना? 7.5 डिग्री, ठीक है। चार तिये बारह, एक सौ बीस प्लस साढ़े सात डिग्री कितना हुआ भाई? एक सौ सत्ताईस पॉइंट पाँच, यानी कि एक सौ सत्ताईस सही एक बटे दो, यही हुआ ना भाई। यहां से आपको मैं समझाना क्या चाहता हूं मेरे भाई, यहां से मैं आपको एक छोटी सी बात बताना चाहता हूं, और बात ये है, क्या है कि यहां पर जो एंगल बनेगा एक सौ सत्ताईस पॉइंट पाँच डिग्री, ठीक है, यहां पर जो एंगल बनेगा 122 डिग्री, और यहां पर जो देखिए गैप कितना हुआ, गैप की बात करें, गैप की बात करें तो साढ़े पांच डिग्री का आएगा प्रत्येक मिनट के अंदर। 7:15 से 7:16 गए, जैसे ही एक मिनट हुई यहां पर जो गैप है मेरे भाई साढ़े पांच डिग्री कम हो गया। और ऐसे ही 122 से नीचे जाएंगे तो यहां पर भी साढ़े पांच डिग्री यहां से कम हो जाएगा, ठीक है, यानी कि यहां पर एक सौ 116.5 हो जाएगा। समझ रहे हो बात को? यहाँ पर क्या हो जाएगा 116.5। और जैसे ही आगे जाएंगे आप 7:18 का एंगल निकाल के देखेंगे, यहाँ फिर 5.5 डिग्री कम हो जाएगा और फिर ऐसे प्रत्येक मिनट के अंदर 5.5 डिग्री का गैप आता जाएगा। क्लियर है? चीज़ें आपको समझ में आ रही होगी बिल्कुल अच्छे से। धीरे धीरे हम चीज़ों को लेकर आगे बढ़ रहे हैं भाई, ठीक है। हौसले बुलंद रखने हैं, बूंद बूंद से सागर आपको भरना है। तो आपने एंगल निकालना सीख लिया भली भांति बिल्कुल अच्छे से। अब देखिए ये लो भाई, मैंने कहा था दस बजकर पैंतीस मिनट है भाई, दस पैंतीस बजे हैं, मिनट की सुई और घंटे की सुई के बीच का कोण ज्ञात करना है। हमने कहा था हमारे पास एक फॉर्मूला भी है और आपने अक्सर बुक्स के अंदर फॉर्मूला ही सर्च किया होगा, फॉर्मूले से ही आज तक आपने घड़ी को पढ़ा होगा, ठीक है। तो आपका फॉर्मूला ये है तीस एच माइनस ग्यारह बटे दो एम। एच का मतलब यहाँ पे है भाई हावर, घंटे, और मिनट का मतलब एम का मतलब है यहाँ पे मिनट, एम का मतलब है यहाँ पे मिनट। क्लियर है चीजें? अब दस पैंतीस की बात करता हूं, पहले मैं इसमें पुट करके देखता हूं फॉर्मूले में। तीस गुणा एच, एच का मतलब क्या है हावर दस ले लिया भाई, माइनस करेंगे ग्यारह बटे दो, एम की जगह पर क्या लिखेंगे हम, लिखेंगे पैंतीस। क्या लिखेंगे, पैंतीस लिखेंगे। ये तीस गुणा दस हो गया हमारे भाई तीन सौ माइनस, अब देखिए ग्यारह की और पैंतीस की गुणा करेंगे, ग्यारह पंजा पिचपन, ग्यारह पंजा पिचपन, ग्यारह तिया तैतीस, तैतीस और पाँच कितना हो गया भाई अड़तीस हो गया। भाग करेंगे दो से, तीन सौ डिग्री में से तीन सौ पिचासी बटे दो कितना होता है भाई, भाग करिए, दो एकम दो, दो नीम अठारह, दो दूनी चार पॉइंट पाँच, एक सौ बानवे पॉइंट पाँच आया आपका, एक सौ बानवे पॉइंट पाँच डिग्री, तीन सौ माइनस एक सौ बानवे पॉइंट पाँच डिग्री आया भाई, ठीक है। अब देखिए तीन सौ में से एक सौ बानवे पॉइंट पाँच घटाएंगे तो हमारा क्या आएगा भाई, एक सौ तेरह ही आएगा ना, एक सौ तेरह पॉइंट सॉरी एक सौ सात पॉइंट पाँच डिग्री। ये आपका आंसर आया भाई एक सौ सात पॉइंट पाँच डिग्री, ठीक है। आपने बिल्कुल अच्छे से कर लिया, कितना एक सौ सात पॉइंट पाँच डिग्री हमारा फॉर्मूले से आया, ठीक है।
अब देखिए हमारी ट्रिक क्या कहती है। हमारी ट्रिक ये कहती है ये सुई की जो स्थिति होगी ये दस पे होगी और इस सुई की स्थिति कितने पे होगी, सात पे होगी। सात पंजा पैंतीस, सात पे होगी। गैप कितना हुआ, तीस का हुआ, तीन आ गया गैप, तीन गुणा तीस करेंगे नब्बे डिग्री तो ये आ गया। अब गैप हमारा क्या है, गैप हमारा पॉजिटिव है तो मेरे भाई जो मिनट है इसका आधा हम जोड़ देंगे, मिनट है इसका आधा जोड़ देंगे। पैंतीस का आधा कितना होता है, साढ़े सत्रह। कितना होता है भाई, साढ़े सत्रह होता है। और ऐड करेंगे तो हमारा कितना हुआ, एक सौ सात पॉइंट पाँच, एक सौ सात पॉइंट पाँच हो गया। ठीक है, करना आपको है किस तरीके से आप इन चीज़ों को करना चाहते हैं मेरे भाई। ठीक है, या तो आप फॉर्मूले से लीजिए या फिर जैसे मैंने करवाया है ट्रिक से वैसे करें तो आपके लिए बहुत बेहतर होगा। ठीक है, ये क्या है भाई, इसका मतलब है अगर हमारा आंसर नेगेटिव आता है तो उसको पॉजिटिव माना जाएगा, इसका मतलब ये है भाई। ठीक है, अब ये देखिए ग्यारह बजकर उनसठ मिनट सुई और घंटे की सुई के बीच का कोण ज्ञात करना है। अब इसको आप कैसे करेंगे, ग्यारह उनसठ पर या तो आप उसमें डायरेक्ट फॉर्मूले में रख लीजिए जैसे हमने बताया था, या फिर यहाँ पर करेंगे उनसठ पर जो स्थिति होगी कैसे निकालेंगे। उनसठ पर स्थिति निकालने के लिए हम क्या करेंगे मेरे भाई, उनसठ को हम पाँच से भाग करेंगे। ठीक है, उनसठ से पाँच से भाग करने पर जितना आता है, फिर ग्यारह और उनके बीच का गैप लेंगे, उसको तीस से गुणा करेंगे, तीस से गुणा करने के बाद इसका आधा या तो प्लस करेंगे या फिर क्या करेंगे, माइनस करेंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। ये चीज़ें हमने कितनी बार पीछे कर ली है, इसको मैं नहीं करवाऊंगा, ये होमवर्क समझो, इसको आपको स्वयं करना है। क्या करना है आपको, स्वयं करना है भाई। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं, थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। जीरो डिग्री कोण एक घंटे में एक बार, बारह घंटे में ग्यारह बार, चौबीस घंटे में बाईस बार बनता है। एंगल वाली जितनी टाइप थी हमने सारी धीरे धीरे करके कवर कर ली। अब हमारा जो आगे चलने वाला है, अब आगे सिर्फ और सिर्फ चलेगा एंगल्स पर। अब पीछे हमें जो समय दिया हुआ था, समय देखकर हम एंगल निकालते थे। क्या निकालते थे, एंगल निकालते थे। अब हमें एंगल दिया मिलेगा जीरो डिग्री का, नब्बे डिग्री का, एक सौ अस्सी डिग्री का। यहां पर देखिए जीरो डिग्री एंगल बनाने का मतलब क्या है। जीरो डिग्री एंगल बनाने का मतलब हमें क्या कहता है, जीरो डिग्री का मतलब ये है कि जब सुइयां दोनों एक दूसरे के ऊपर होती है, उनके बीच कोई गैप नहीं होता। जब उनके बीच गैप ही नहीं है तो एंगल कैसे बनेगा, वहां पर जीरो डिग्री माना जाएगा। ठीक है, या फिर हम बोल सकते हैं समानुपाती जब सुइयां होती या समपाती होती है तो वहां पर एंगल कितने डिग्री का होगा, जीरो डिग्री का होगा। अगर मैं यहां पर बात करता हूं मेरे भाई बारह बजे, कितने बजे, बारह बजे सर, बारह बजे कैसे, ये देखिए, ठीक है, ध्यान से देखिए इसको। 12 बजे, 12 बजने का मतलब क्या कहता है ये, 12 बजे सुइयां एक दूसरे के बिल्कुल ऊपर होगी, जो घंटे वाली सुई है वो भी 12 पर होगी, मिनट वाली सुई है वो भी 12 के ऊपर होगी, ठीक है। ये हमारा कौन सा एंगल हुआ, ये हमारा 0 डिग्री का एंगल हुआ। अब 0 डिग्री का एंगल जो है 12 घंटे में 11 बार बनता है। 12 घंटे में 11 बार क्यों बनता है ये भी हम पढ़ेंगे। आपको याद कर लेना भाई, 0 डिग्री का एंगल है जो कोण एक घंटे में सिर्फ एक बार बनेगा, 12 घंटे में 11 बार बनेगा, 24 घंटे में 22 बार बनेगा। यहाँ पे एक कम क्यों आया है और यहाँ पर दो कम क्यों आया है, उसका ये इसलिए आया है क्योंकि 11 से 12 और 12 से 1 के बीच, 11 से 12 और 12 के बीच, उनके बीच 0 डिग्री का कोण नहीं बनता, उनके बीच में नहीं बनता बल्कि पूरे 12 बजे बनता है, ठीक है। यानी कि जब 11 से 11 से 1 बजे तक, 11 से 1 बजे तक सिर्फ एक बार ही हमारा 0 डिग्री का कोण बन पाएगा, और कितने बजे बनेगा, वो 12 बजे बनेगा, ठीक है। इससे आगे अगर हम बात करते हैं, देखिए ये 12 हो गया, 12 से आगे 1 हो गया, 1 बजे देखिए जैसे ही 1 बजता थोड़ी सी आगे सुई खिसकेगी, मिनट वाली और घंटे वाली ये आपस में ओवरलैप होगी, 1 बजे से थोड़ी सी आगे होगी, ऐसी 2 बजे से थोड़ी सी आगे होगी, 3 बजे से थोड़ी सी आगे होगी, 6 से आगे, 5 से आगे, ऐसे। लेकिन 12 एक ऐसा समय है जब दोनों सुइयां सिर्फ 12 बजे 12 के ऊपर ही ओवरलैप करेंगी, एक दूसरे के ऊपर होगी। यानी कि इन 2 घंटों में सिर्फ एक बार ही 0 डिग्री का एंगल बन पाएगा, और वो कितने बजे बनेगा मेरे भाई, 12 बजे। लेकिन इनके बीच में नहीं बनता, 11 से 12, 12 के बीच 0 डिग्री का कोण नहीं बनता। प्रत्येक घंटे में एक बार बनेगा, प्रत्येक घंटे में एक बार बनेगा, किसको छोड़कर, 11 से 12 के बीच में छोड़कर और 12 से 1 के बीच में छोड़कर। ये चीजें आपको छोड़कर करनी है, ठीक है। आगे देखिए भाई, हमारी ट्रिक क्या कहती है।
एंगल ज्ञात करना होता है भाई, तीन से चार के बीच वह समय ज्ञात कीजिए जब घड़ी की दोनों सुइयां जीरो डिग्री के कोण पर हो या संपाती हो या समानुपाती हो। संपाती या समानुपाती, ये सभी के सभी शब्द जो होते हैं वो जीरो डिग्री एंगल को ही दर्शाते हैं, जीरो डिग्री के कोण को ही बताते हैं। और हमारी ट्रिक कहती है, हमारी ट्रिक कहती है कि भाई जीरो डिग्री का कोण ज्ञात करने के लिए दिए गए घंटे को साठ बटे ग्यारह से गुणा करो। किससे गुणा करो? साठ बटे ग्यारह से गुणा करो। साठ बटे ग्यारह से गुणा करने का मतलब क्या है भाई, जब हमें समय तीन से चार दिया होता है, तीन से चार के बीच में, ये देखो भाई, ये हमारा तीन और ये हमारा चार, इनके बीच में, इनके बीच में ऐसा कौन सा समय होगा जब सुइयां एक दूसरे के ऊपर होगी। जब सुइयां एक दूसरे के ऊपर होगी, हमें ये पूछना चाहता है कि वो कौन सा समय है, और हमें पता है कि वो समय तीन बजकर कुछ मिनट होगी, तीन बजकर कुछ मिनट होगी। और उसके लिए हमारी ट्रिक ये कहती है कि उसको साठ बटे ग्यारह से आप गुणा कर दीजिए। किसको? जो समय आपको दिया गया है तीन, शुरू वाला समय तीन, तीन को आप किससे गुणा कीजिए? साठ बटे ग्यारह से। छह तीन कितना हो गया भाई? अठारह, एक सौ अस्सी बटे ग्यारह। एक सौ अस्सी बटे ग्यारह को आप सही बटे में तोड़ सकते हैं। कैसे? आपको पता है ना भाई, एक सौ अस्सी, ग्यारह एकम ग्यारह बच गए सात, ग्यारह छिका छियासठ बच गए चार, सोलह सही चार बटे ग्यारह मिनट। यानी कि हमारा जो समय होगा मेरे भाई, समय जो होगा कितने बजे एक दूसरे पर ओवरलैप करेंगी, कितने बजे संपाती होगी, जीरो डिग्री का एंगल बनाएंगी, तो कितनी होगी भी तीन बजकर सोलह सही चार बटे ग्यारह। ये जो टाइम आपको दिया गया है इस पर इनके बीच का जो कोण होगा वो जीरो डिग्री का होगा। बिल्कुल आसानी से हमने इसको पढ़ लिया। आपको ध्यान क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ जब हमारी सुइयां जीरो डिग्री पर निकालनी हो तो आपको करना है मेरे भाई क्या, दिए गए समय को साठ बटे ग्यारह से भाग कर देना है। हमने चीज़ों को बिल्कुल आपके लिए आसान और बिल्कुल अच्छे तरीके से एक धागे में पिरोकर और उनकी माला बनाकर एक जगह पे सभी को सेट कर लिया है। ठीक है, चार से पांच के बीच वह समय ज्ञात कीजिए जब घड़ी की दोनों सुइयां जीरो डिग्री कोण पर हो या संपाती या समानुपाती हो। जब जीरो डिग्री की बात होती है तो मैंने एक बात बताई है भाई, चार को आप साठ बटे ग्यारह से भाग कर लीजिए।
छः चौका चौबीस, दो सौ चालीस भाग में ग्यारह करेंगे, क्या आएगा मेरे भाई? ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह दूनी बाईस बच गए दो, ग्यारह एकम ग्यारह, नौ बटे ग्यारह, इक्कीस सही नौ बटे ग्यारह, यही आया ना। ग्यारह दूनी बाईस बच गए दो, ग्यारह एकम ग्यारह, नौ बटे इक्कीस सही नौ बटे ग्यारह, यानी कि चार बजकर इक्कीस सही नौ बटे ग्यारह का जो समय है, एक ऐसा समय है जब सुइयां आपस में ओवरलैप होंगी, ठीक है। अब ग्यारह से बीच के, ग्यारह से बारह के बीच का वह समय ज्ञात कीजिए जब घड़ी की दोनों सुइयां जीरो डिग्री कोण पर होती है। ग्यारह से बारह में ग्यारह को हम साठ बटे ग्यारह से गुणा करेंगे मेरे भाई, ग्यारह से ग्यारह कैंसिल हो जाएगा, यानी कि हमारा समय आया ग्यारह बजकर साठ मिनट। और ग्यारह बजकर साठ मिनट का मतलब क्या होता है भाई? बारह बजे। और हमने ये चीज़ें पीछे पढ़ी है, क्या पढ़ी है भाई? ग्यारह से बारह के बीच में कोई जीरो डिग्री का कोण नहीं बनता और बारह से एक के बीच भी कोई डिग्री, कोई जीरो डिग्री का कोण नहीं बनता। जब बनता ही नहीं तो हमारा आंसर ग्यारह साठ आया, ग्यारह साठ का मतलब बारह बजे बनेगा, बीच में नहीं बनेगा भाई। ये चीज़ें आपने कवर कर ली होंगी बिल्कुल, ठीक है। अब देखिए, सुबह पाँच बजे से, सुबह पाँच से लेकर शाम सात के बीच घड़ी की दोनों सुइयां कितनी बार जीरो डिग्री कोण पर होती है? सुबह सात की बात करता है ये भाई, सात की बात करता है। ये देखिए पांच की बात करता है, सॉरी, यहां पर तीन था, यहां पर चार था और यहां पर पांच, यहां पर छह। ये यहां से इसने चक्कर शुरू किया और वापस कहां आ गया? यहां से शुरू करके वापस पांच पर आ गया। यानी इसने कितने घंटे कवर कर लिए मेरे भाई? इसने घंटे कवर कर लिए बारह, बारह घंटे कवर कर लिए। लेकिन ये तो कहता है कि सात बजे तक जाना है, हमें अभी दो घंटे और कवर करने हैं, यानी कि सात तक पहुंचना है, ठीक है। और हमें पता है कि घड़ी की सुई जीरो डिग्री पर बारह घंटे में ग्यारह बार आती है। जब एक राउंड पूरा कर लिया तो बारह घंटे में कितना हो गया भाई? बारह घंटे में कितना हो गया? ग्यारह बार। वो एक बार कम क्यों हुई यहां पर? क्योंकि ग्यारह से लेकर एक के बीच में सिर्फ और सिर्फ बारह पर होगी, ठीक है, एक यहां पर कम हो गया। लेकिन आगे जो दो घंटे और चली, दो घंटे यानी कि दो बार और चली होगी, दो बार और जीरो डिग्री पर आई होगी, तो यानी कि टोटल जो हमारा आंसर होगा मेरे भाई तेरह बार। कितना होगा? तेरह बार। घड़ी की सुइयां सुबह पांच से लेकर सात बजे के बीच, सात, पांच बजे से लेकर सात बजे के बीच तेरह बार एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करेगी, एक दूसरे के ऊपर जीरो डिग्री का कोण बनाएगी, समपाती होगी या फिर समानुपाती होगी।
चीजें क्लियर है। थोड़ा सा आगे चलते हैं और आगे चलकर हमें क्या कहता है क्वेश्चंस। जीरो डिग्री का हमने कवर कर लिया, अब हमें कहेगा, क्या कहेगा कि 180 डिग्री पर घड़ी की सुइयां कब 180 डिग्री पर होती है। 180 डिग्री पर होने का मतलब क्या है मेरे भाई? 180 डिग्री पर होने का मतलब ये है जब घड़ी की सुइयां एक दूसरे के आमने सामने होती है, एक दूसरे के बिल्कुल आमने सामने। और आमने सामने कब होगी? मैंने कहा भाई छह बज गए। क्या कहा? पूरे छह बज चुके हैं। जब पूरे छह ही बज चुके हैं, ये भाई ये तो सुई यहां होगी और दूसरी सुई क्या होगी मेरे भाई? दूसरी सुई क्या होगी? यहां होगी। ये बज गए छह, ये हो गया भाई। ये सुई छह पर, ये बारह पर। इसका मतलब क्या है? इनके बीच का जो कोण होगा कितना होगा? 180 डिग्री। 180 डिग्री कब बनता है? जब आधा रोटेशन कवर हो जाता है। मैं यहां पर खड़ा हूं, यहां पर खड़ा हूं और यहां पर घूम के मैं ऐसे आ गया, तो हमारे बीच का जो एंगल हुआ 180 डिग्री का। अगर मैं पूरा घूम जाता तो हमारा 360 डिग्री बनता है। आधा घूमने पर सिर्फ 180 डिग्री बनेगा। 180 डिग्री का मतलब क्या? सुइयां एक दूसरे के आमने सामने हो जाएंगी, एक दूसरे के बिल्कुल क्या होगी भाई? आमने सामने हो जाएगी। और प्रत्येक घंटे में एक बार ऐसा समय आता है जब घड़ी की सुइयां एक दूसरे के बिल्कुल आमने सामने मिलती है, ठीक है। और हमें ये क्या कहता भी, एक घंटे में, एक घंटे में एक बार और 12 घंटे में 11 बार और 24 घंटे में 22 बार 100 डिग्री, 180 डिग्री का कोण बनता है। एक घंटे में कितना? एक बार। अब वही चीजें आ गई जो मैंने हमने पीछे पढ़ी थी। क्या जीरो डिग्री में जैसे पढ़ा था ना भाई, 12 घंटे में 11 बार और 24 घंटे में 22 बार। यहां भी एक की कमी क्यों आई है? एक की कमी ऐसे आई है मेरे भाई, हमें जो समय दिया होता है 5 से 7 के बीच, कौन सा? 5 से 7 के बीच। ये देखो भाई, ये हमारा 5, ये 6 और ये 7। ये समय एक ऐसा समय है जहां पर सिर्फ 6 बजे, यानी कि ना तो 6 से 5 के बीच में और ना ही 6 से 7 के बीच में 180 डिग्री का कोण बनता। इन दो घंटों के अंदर सिर्फ एक बार ही 180 डिग्री का कोण बनता है। और कितने बजे बनता है वो? वो पूरे 6 बजे बनता है। दो घंटों में एक बार बना, यहाँ से एक की कमी आ जाती है और कमी आने के बाद पूरे 12 घंटे में 11 बार ही 0 डिग्री का हमारा कोण बन पाएगा, सॉरी 180 डिग्री का। तो ये बात आपको नोट करनी है, 5 से 7 के बीच सिर्फ एक बार ही 180 डिग्री का कोण बनता है और 12 घंटे में 11 बार, 24 घंटे में 22 बार ही जीरो एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बन पाएगा।
इसके लिए भी हमारी ट्रिक काम करेगी। जैसे हमने जीरो डिग्री निकालने के लिए हमने क्या किया था, साठ बटे ग्यारह से गुणा कर दिया था, हमारा सीधा सीधा उत्तर आ गया था। इसमें थोड़ा सा चेंज करना है और थोड़ा सा चेंज ही आपको याद रखना है, ज्यादा बड़ा गड़बड़ घोटाला नहीं करना, कुछ नहीं करना। दिए गए घंटे की संख्या छह से अधिक है तो साठ बटे ग्यारह से गुणा करने से पहले दिए गए समय में छह घटाया जाता है। यदि दिए गए घंटे की संख्या छह से कम है तो साठ बटे ग्यारह से गुणा करने से पहले दिए गए समय में छह जोड़ा जाता है। जैसे मेरे भाई, जैसे मैंने लिखा नौ और नौ और दस के बीच, हमारा क्वेश्चन ऐसा आएगा, नौ और दस के बीच वह कौन सा समय है जब घड़ी की सुइयां एक सौ अस्सी डिग्री पर होती है, एक सौ अस्सी डिग्री पर होती है, ऐसा समय आपको निकालना है। तो मैंने कहा है जब दिए गए घंटे की संख्या छह से अधिक है, घंटा हमारा ये माना जाएगा, ये छह से अधिक है या कम है हमें ये ज्ञात करना है। ये आपको पता छह से अधिक है, जब छह से अधिक है तो इसमें से छह घटा देंगे। यदि छह से कम होती, यहाँ पर तीन होता, चार होता, पांच होता, दो होता, एक होता, तो हम क्या करते, उसमें से छह जोड़ देते मेरे भाई, क्या करते, छह जोड़ देते। ये आपको याद करनी है चीजें, ठीक है। नौ में जब समय छह से अधिक है तो इसमें हम क्या करेंगे, छह घटा देंगे। छह घटा देंगे तो क्या आएगा मेरे भाई, छह घटाने के बाद तीन आएगा। अब तीन आने के बाद ही इसको साठ बटे ग्यारह से गुणा करेंगे, छह तीय अठारह, एक सौ अस्सी को भाग करेंगे ग्यारह एकम ग्यारह, बच गए सात, ग्यारह छिका छियासठ, चार बटे ग्यारह, सोलह सही चार बटे ग्यारह क्या आई हमारी मिनट आई है। इसका मतलब क्या है, समय तो हमें वही लेना है नौ और दस के बीच में, नौ बजकर सोलह सही चार बटे ग्यारह मिनट। देखो भाई ये हमारा आंसर होगा। इसमें आपको चीजें इतनी याद रखनी है, क्या याद रखना है कि जब समय छह से बड़ा है या छह से छोटा है, जब छह से बड़ा है तो छह घटा दो और छह से छोटा है तो छह ऐड कर दो, हमारा आंसर आ जाएगा। यहीं पर दो से तीन के बीच पूछता तो मैं छह ऐड करके ही साठ बटे ग्यारह से गुणा करता भाई, ठीक है, तभी हमारा कोण निकल पाता, ठीक है। नौ और दस के बीच, देखो नौ और दस के बीच हमने निकाल लिया ये, आगे चलते हैं पांच और छह के बीच, पांच और छह के बीच निकालें। आपको पता है भाई पांच और छह, जब समय छह से छोटा है तो इसमें पांच ऐड, सॉरी छह ऐड कर देंगे, छह ऐड करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। अब साठ बटे साठ बटे ग्यारह से गुणा करेंगे, कितना हमारा आंसर आया, साठ, साठ मिनट आई।
यानी कि पाँच बजकर साठ मिनट। पाँच बजकर साठ मिनट का मतलब कितना बज गया? छः बजे। छः बजे यानी कि छः बजे ही 180 डिग्री का कोण बनेगा। पाँच और छः के बीच में कोई कोण नहीं बनेगा। हमारा कोण बनेगा कितने बजे? छः बजे, पूरे छः बजे। पाँच से छः के बीच में नहीं बनता और हमारा छः से सात के बीच में नहीं बनता। पाँच और सात के बीच में एक बार बनता, वो कितने बजे भाई? छः बजे बनता है। ये चीज़ें क्लियर होगी, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं नब्बे डिग्री पर। नब्बे डिग्री पर आ जाते हैं मेरे भाई। नब्बे डिग्री, नब्बे डिग्री हमें क्या कहता है? नब्बे डिग्री प्रत्येक घंटे में दो बार बनता है। प्रत्येक घंटे में कितनी बार? दो बार। घड़ी की सुइयां एक घंटे में दो बार नब्बे डिग्री पर होती है। घड़ी की सुइयां बारह घंटे में बाईस बार होती है। दो बार यहां पर कम हुआ, दो बार। और चौबीस घंटे में कितनी होती है भाई? चौवालीस बार होती है। अब ये दो बार कम क्यों हुआ, इसके बारे में हम थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। और चर्चा हमें क्या कहती है, ये देखिए, ये आया आपका, ये आया तीन, ये बारह। हमें कोई भी समय दिया मिले, हमें दो प्रकार के समय देखिए, एक तो हाफ टाइम ये हुआ, हाफ राउंड ये, हाफ राउंड ये, ठीक है। एक बार तो नब्बे डिग्री का कोण बनेगा इस साइड बनेगा, और अगली बार नब्बे डिग्री का कोण इस साइड बनाएगी घड़ी की सुइयां, ठीक है। जैसे कि मैंने कहा यहां पर सर एक बज चुका है, एक बज चुका है। जैसे ही एक बजा, जैसे ही एक बजा मेरे भाई, या फिर मैंने कहा कि बारह बज चुके हैं, बारह बज गए, और मैंने कहा कि नब्बे डिग्री का कोण कब बनेगा, नब्बे डिग्री का कोण कब बनेगा? बारह बजते ही, बारह बजते ही नब्बे डिग्री का कोण तब बनेगा भाई जब हमारी सुइयां एक यहां पर होगी और एक थोड़ी सी आगे चली जाएगी, ऐसे इनके बीच का कोण कितने होगा? नब्बे डिग्री का, ठीक है। और ऐसे ही थोड़ी सी आगे जब चली जाएंगी, एक बजने वाला होगा, तो यहां पर फिर एक बार नब्बे डिग्री का कोण हमारा बनेगा, ठीक है। यानी कि दो साइड नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। लेकिन इसने कहा कि बारह घंटे में सर बाईस बार ही बनता है। वो बारह घंटे में बाईस बार क्यों बनता है वो देखिए, वो ऐसा क्यों होता है? वो ऐसा इसलिए होता है मेरे भाई, जब हमारे पूरे तीन बजे होते हैं, क्या होता है? पूरे तीन बजे। जब पूरे तीन होते हैं तो हमारी सुइयां नब्बे डिग्री पर ही होती है। कितने होती है? नब्बे डिग्री पर। या हमारे पास पूरे जब नौ बजे होते हैं, जब हमारे पास पूरे नौ बजे होते हैं तब भी हमारी सुइयां कितने डिग्री पर होती है? नब्बे डिग्री पर, ठीक है।
यानी कि जब हमारे दो से चार के बीच हम काउंट करते हैं, दो से चार के बीच काउंट करते हैं, तो हमारी दो से चार के बीच तीन घंटे के अंदर, तीन घंटे के सॉरी दो घंटे के अंदर सिर्फ तीन बार ही नब्बे डिग्री बनेगा। और ऐसे ही यहाँ पर आठ से दस के बीच में, आठ से दस के बीच में जो दो घंटे हुए, दो घंटे हुए, यहाँ पर भी क्या होगा मेरे भाई, तीन बार ही, तीन बार ही नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। ठीक है, बनना चाहिए वैसे तो दो घंटे में चार बार, जब एक घंटे में नब्बे डिग्री का कोण बनता है एक बार बनता है, एक घंटे में दो बार बनता है, दो घंटे में चार बार बनना चाहिए, लेकिन एक यहाँ पे कम हुआ, एक यहाँ पर, क्यों? क्योंकि पूरे तीन बजे बनेगा, यहाँ भी पूरे नौ बजे बनेगा। ठीक है, तो यहाँ पर एक कम हुआ, यहाँ पर एक, पूरे के पूरे बारह घंटे में कितना बना, बाईस बार नब्बे डिग्री का कोण बनता है। और एक और राउंड पूरा होगा तो चौबीस घंटे में बाईस गुणा दो चौवालीस बार नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। ठीक है, और मैंने आपको एक चीज और बताई, क्या बताया भाई, जब हमारा गैप होता है एक का, टोटल गैप कितने घड़ी में, बारह गैप हमने बताए, एक गैप तीस डिग्री के बराबर होता है, प्लस माइनस लिख लें आप। जब हमारे दो गैप होते हैं, दोबारा देखिए, जब हमारे तीस डिग्री होते हैं तो एक गैप बनता है, जब हमारे साठ डिग्री होते हैं तीन गैप, नब्बे डिग्री होते हैं तो यहाँ पर दो आएगा, तीन गैप। और ऐसे ही एक सौ अस्सी डिग्री जब हमारा आया तो हमने क्या कहा, छह गैप बन गए। ये प्लस माइनस इनके आगे आप लिख लीजिए। ये क्या कहना चाहता है, ये ये कहना चाहता है जब हमने एक सौ अस्सी डिग्री का एंगल निकाला था, जब एक सौ अस्सी डिग्री का एंगल निकाला था, या तो हमने छह जोड़ा था या छह घटाया था। ठीक है, ऐसे ही जब नब्बे डिग्री का एंगल निकालेंगे, एक बार प्लस करना है और एक बार क्या करना है, माइनस करना है। क्या करना है, प्लस माइनस तीन करना है। क्या करना है, तीन करना है। ठीक है मेरे भाई, तीन करना है। जैसे नब्बे डिग्री निकालना है, नब्बे डिग्री को आप तीन किससे भाग करेंगे, तीस से भाग कर देंगे तो हमारा तीन आया, तो प्लस माइनस तीन करना है। एक सौ अस्सी डिग्री का एंगल निकालना था तो हमने तीस से भाग किया तो प्लस माइनस हमने छः किया था। ठीक है मेरे भाई, ऐसे ही आपको जब साठ डिग्री का एंगल निकालना मिले तो प्लस माइनस दो करेंगे। क्या करेंगे, प्लस माइनस दो करेंगे। ऐसे ही आपको चौबीस डिग्री का एंगल अगर निकालना को मिले, चौबीस भाग में तीस, छः चौका चौबीस, चार पंजा तीस, चार बटे पाँच प्लस या माइनस करेंगे, फिर हमारे एंगल निकल के आएंगे। ये चीज़ें आपको बेसिक से सीखनी है, लेकिन क्वेश्चंस आपको नब्बे डिग्री, साठ डिग्री, नब्बे डिग्री, एक सौ अस्सी डिग्री, जीरो डिग्री पर ही ज़्यादातर मिलने वाले हैं।
ये देखिए छह से सात के बीच वह समय क्या होगा जब घड़ी की दोनों सुइयां पंद्रह मिनट की दूरी पर हो। पंद्रह मिनट की दूरी का मतलब समझते हो? पंद्रह मिनट की दूरी यही तो कहती है कि भाई पंद्रह मिनट कब होगी, जब घड़ी की जो सुई है वो तीन पर आ जाती है, यहां से खिसक के यहां पर आ जाती है, यही तो पंद्रह मिनट है। और इसको हम क्या बोलते हैं, नब्बे डिग्री बोलते हैं, क्योंकि मिनट की सुई एक घंटे में छह डिग्री बनाती है और पंद्रह मिनट में क्या बनाती है भाई, नब्बे डिग्री। पंद्रह गुणा छह करेंगे नब्बे डिग्री ही तो होता है। या क्वेश्चन ऐसे दे या ऐसे दे, बात एक ही है। तो छह से सात के बीच समय ज्ञात करना जब घड़ी की दोनों सुइयां क्या होती है भाई, नब्बे डिग्री कोण पर होती है। हमने कहा इसमें से क्या करेंगे, प्लस माइनस थ्री करेंगे। क्या करेंगे, प्लस माइनस थ्री। एक बार इसमें क्या करेंगे, छह में तीन जोड़ेंगे, एक बार छह में तीन घटाएंगे। देखिए छह में क्या करेंगे, तीन घटाएंगे तो तीन आएगा, दूसरी साइड छह में तीन जोड़ेंगे, प्लस माइनस थ्री करना मेरे भाई, याद रखना ये चीज, नौ आएगा। फिर इसको क्या करेंगे, साठ बटे ग्यारह से गुणा करेंगे, इसको भी क्या करेंगे, साठ बटे ग्यारह से गुणा करेंगे, ठीक है। कितना आएगा, छः तीये अट्ठारह, एक सौ अस्सी बटे ग्यारह, ग्यारह एकम ग्यारह, बच गए सात, ग्यारह छिका छियासठ, एक तो हमारा ये आ गया छह निमा चौवन, ये देखो भाई ग्यारह चौक चौवालीस। देखिए कैसे करेंगे भाई, पाँच सौ चालीस को सिंपल है ना, ग्यारह चौक चौवालीस, बच गए कितने, दस, दस बचे ना, ग्यारह नीम निन्यानवे, बच गया एक, यानी कि उनचास सही एक बटे ग्यारह, उनचास सही एक बटे ग्यारह भाई, ठीक है, ऐसी तो आएगा। यहां तक चीजें समझ में आई या नहीं आई बताइए, क्लियर क्लियर है। अब देखिए हमने दो बताया था, दो बार बनता है, एक बार first half second half, first half second half में दो बार नब्बे डिग्री का बनता है। एक बार तो क्या होगा, छह बजकर सोलह सही चार बटे ग्यारह मिनट पर, ये टाइम जो है यहाँ पर नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। एक क्या होगा यहाँ पर, छह बजकर छह बजकर उनचास सही एक बटे ग्यारह मिनट पर, ये जो टाइम दिया गया है हमारा, दो बार हमारा नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। लेकिन आपको ध्यान क्या रखना है, ध्यान ये रखना है कि जब हमारा नब्बे डिग्री का कोण निकालना हो मेरे भाई तो प्लस तीन करना है या फिर माइनस तीन करना है। चीज़ें बहुत आसान है, क्लियर है। लगभग लगभग कितना समय हो गया हमें, लगभग लगभग मेरे भाई सवा घंटा अभी तक हमें हुआ है चीज़ों को समझते समझते, बस थोड़ा सा और है फिर हम इसको विश्राम देंगे।
क्या कहता है, सात और आठ के बीच का वह समय ज्ञात की जब घड़ी की सुइयां नब्बे डिग्री पर होती है। सात में क्या करेंगे मेरे भाई, तीन माइनस करेंगे। जब तीन माइनस करेंगे तो क्या होगा, और जब तीन प्लस करेंगे तो क्या होगा मेरे भाई। जब तीन माइनस करेंगे यहाँ पर चार हो जाएगा, यहाँ पर दस हो जाएगा। इसको साठ बटे ग्यारह से भाग करेंगे, गुणा करेंगे, इसको भी साठ बटे ग्यारह से करेंगे। ठीक है भाई, छः चौका चौबीस, दो सौ चालीस बटे ग्यारह हुआ, यहाँ पर छः सौ, छः सौ बटे ग्यारह हुआ भाई। ठीक है, दो सौ चालीस को आपने ग्यारह से भाग किया तो मेरे भाई क्या आएगा, ग्यारह दूनी बाईस। ठीक है भाई, ग्यारह एकम ग्यारह, इक्कीस सही नौ बटे ग्यारह, क्या आया भाई, इक्कीस सही नौ बटे ग्यारह। ठीक है, ऐसे ही आप छह सौ को ग्यारह से भाग करेंगे मेरे भाई, ग्यारह पंजा पिचपन, ग्यारह चौक चवालीस, तो क्या आया भाई, चुम्बन सही छः बटे ग्यारह आया। ठीक है, हमारे दो समय आए, एक फर्स्ट हाफ का आया, एक सेकंड हाफ का आया। एक बार एंगल नब्बे डिग्री का इस साइड बना, इस साइड कब बना, जब लगभग इक्कीस मिनट पर हमारी चार से थोड़ा सा आगे खिसक के हमारी सुई आ गई होगी। ठीक है, इक्कीस मिनट पर। और दूसरा एंगल कब बना हुआ, जब मिनट की सुई लगभग लगभग चुम्बन के पास होगी, यानी कि पिचपन के पास। ठीक है, एक तब बनेगा और एक इस साइड बना, दो बार हमारा एंगल बना। एक तो हमारा सात बजकर इक्कीस सही नौ बटे ग्यारह मिनट पर बना, और दूसरा एंगल हमारा सात बजकर चौवन सही छः बटे ग्यारह मिनट पर हमारा एंगल बना। बताओ भाई, वाह जी वाह, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे भाई। दो से तीन के बीच की बात कर दी इसने, दो से तीन के बीच की बात कर दी भाई। दो से तीन के बीच की बात करने का मतलब क्या है, यहाँ पर थोड़ा सा चेंजमेंट आपको लगा होगा। देखिए दो से तीन का मतलब क्या है, जब हम इसमें प्लस तीन करेंगे या फिर इसमें माइनस तीन करेंगे। जब प्लस तीन करेंगे तो पांच बजकर पांच को साठ से ग्यारह ऐसे करेंगे। जब इसमें से दो में से तीन माइनस करने का मतलब है, दो में से तीन माइनस करने का मतलब माइनस एक आया होगा। जब माइनस एक आ गया, इस माइनस एक को, इस माइनस एक को हम क्या करेंगे, माइनस एक को हम ग्यारह काउंट करेंगे। ठीक है, बारह में से एक माइनस कर देंगे, माइनस एक को हम क्या करेंगे, ग्यारह काउंट करेंगे भाई। ठीक है, ऐसे ही ग्यारह को अब क्वेश्चंस कर लोगे, अब तो आसानी से कर लोगे। वही चीजें जैसे हमने की थी, यहां से मिनट निकालो, यहां से मिनट निकालो और हमारा आंसर क्लियर हो जाएगा। क्लियर है चीजें? ओके, आगे चलें थोड़ा सा।
ये देखो पाँच से छः के बीच कब है वह समय ज्ञात करना है जब घड़ी की दोनों सुइयां 24 डिग्री कोण पर हो। अब यहाँ पर ना ही तो 90 डिग्री दिया, ना ही 60 डिग्री, ना ही 0 डिग्री, ना ही 180, पूरा कितना दे दिया 24 डिग्री। और हमने ये बताया था कि हमारा 30 डिग्री जो होता है, जो 30 डिग्री होता है एक का गैप होता है। कितना होता है भाई? एक का गैप। जब 60 डिग्री होता है हमारा कितना होता है? दो का गैप। भाई 30 डिग्री एक का गैप, 30 डिग्री क्या हुआ भाई? एक का गैप। एक डिग्री की बात करें, एक डिग्री हुआ एक बटे तीस का गैप। अब हमें निकालना कितने का है? 24 का। ऐसे ही 24 डिग्री की अगर बात करें, 24 डिग्री की बात करें मेरे भाई, तो गुणा में 24 हो जाएगा, छः चौका चौबीस, छः पंजा तीस, यानी कि यहाँ पर जो गैप होगा प्लस माइनस चार बटे पाँच का होगा। क्या होगा भाई? प्लस माइनस चार बटे पाँच का होगा, ठीक है। जब हमें यहाँ पर एंगल निकालना हो, एक बार तो इसमें प्लस चार बटे पाँच करेंगे, एक बार क्या करेंगे माइनस चार बटे पाँच करेंगे, फिर साठ बटे ग्यारह से क्या करेंगे गुणा करेंगे भाई, ठीक है। कर दें थोड़ा सा, कर दिया जाए। देखिए भाई यहाँ पर कर लेते हैं इस साइड भाई, पाँच में से एक बार मैंने क्या बताया भाई प्लस चार बटे पाँच करेंगे, और दूसरी बार हम क्या करेंगे पाँच में से माइनस चार बटे पाँच करेंगे। पाँच गुणा पाँच पच्चीस और चार उनतीस बटे पाँच को किससे गुणा करेंगे साठ बटे ग्यारह से। पाँच गुणा पाँच पच्चीस में से चार गया इक्कीस बटे पाँच, इसको किससे गुणा करेंगे साठ बटे ग्यारह से। बारह पंजा साठ, बारह पंजा साठ, ठीक है। एक तो हमारा उनतीस गुणा बारह बटे ग्यारह आया और एक हमारा इक्कीस गुणा बारह बटे ग्यारह आया, ठीक है। एक तो हमारा मिनट ये आ गई, एक मिनट ये आ गई, इसको आप गुणा करके सही बटे में तोड़ लें, ठीक है। और जो हमारा आंसर आएगा दो हमारे एंगल बन जाएंगे, 24 डिग्री के दो बार बनेंगे, एक फर्स्ट हाफ में बनेगा और एक सेकंड हाफ में बनेगा। एक तो स-, पाँच बजकर इतने मिनट पर और दूसरी पाँच बजकर इतने मिनट पर। ये सॉल्यूशन आपको करना है, तरीका मैंने बता दिया, कैलकुलेशन मैंने पहले भी बहुत कर ली, कैलकुलेशंस अभी आपको ही करनी है। क्लियर है? ओके जी। लास्ट, आज का लास्ट ले लेते हैं थोड़ा सा, दर्पण छवि। भाई कभी कभी क्वेश्चन आ, आ जाते हैं दर्पण छवि से भी। दर्पण छवि हमें क्या कहती है, जब हमारे पास यहाँ पर कोई समय दिया होता है और उसी को हमें शीशे में समय देखना होता है, जिस समय इस साइड था और उस साइड हमें वही समय सब शीशे में देखना होता है, तो हमें समय कैसे पता चलता है? तो हमें समय कैसे पता चलता है मेरे भाई? ये देखिए, दर्पण छवि में समय दाएं से बाएं व बाएं से दाएं बदलता है। घड़ी में समय तीन है तो शीशे में नौ दिखाई देगा। जो ऊपर जो नीचे है या छह बजे है या फिर बारह बजे हैं। देखिए भाई, या तो आपके छह बजे हों या फिर आपके बारह बजे हों, जब आप इसको शीशे में देखेंगे तो आपको छह के छह ही दिखाई देंगे। छह को कितने दिखाई देंगे? छह। जब बारह बजे हो तो बारह का बारह ही दिखाई देगा। यानी कि जब दर्पण में हम समय देखना होता है, या तो दाएं से बाएं बदलेगा और बाएं से दाएं बदलेगा, ऊपर से नीचे आपका समय नहीं बदलेगा। छह का छह रहेगा, बारह का बारह रहेगा भाई, ठीक है। और हमारी ट्रिक इसके अंदर क्या कहती है, हमारी ट्रिक इसके अंदर ये कहती है, जब हमें बारह या ग्यारह सेट में से घड़ी का समय घटाते हैं तो दर्पण का समय आ जाता है। कैसे? आपसे कहा गया मेरे भाई तीन बजकर चालीस मिनट है, तीन बजकर चालीस मिनट किसी घड़ी में समय है और आपको निकालना ये है किसी घड़ी में तीन बजकर चालीस मिनट का समय दिया गया है, जब उसको शीशे के सामने रखा जाता है, दर्पण के सामने रखा जाता है, तो दर्पण में वो समय क्या होगा, दर्पण में वो समय क्या होगा। हमारी ट्रिक ये कहती है बारह या ग्यारह साठ में से घड़ी का समय घटा दे। बारह का मतलब ही तो ग्यारह साठ है, हमने एक घंटा यहाँ ले लिया, बारह से निकाल के यहाँ बच गए ग्यारह। अब एक घंटा लेने का मतलब हमने साठ मिनट ले ली तो ग्यारह साठ हो गया मेरे भाई, ठीक है। तो इसमें ग्यारह साठ में से जब हम तीन बजकर चालीस मिनट इसमें से माइनस करते हैं तो ये तो हमारा बीस मिनट हो गया, ग्यारह में से तीन गया आठ, तो हमारा जो समय है जो हमने यहाँ पर तीन बजकर चालीस मिनट देखा था, अगर हम इस साइड देखें तो मेरे भाई क्या होगा, इस साइड आठ बजकर बीस मिनट हमें दिखाई देगा। ये हमारा दर्पण की ट्रिक कहती है। याद रखना है, क्या करना है मेरे भाई, उसमें आपको ग्यारह साठ में से चीज़ें घटा देनी है। आपको चाहे कुछ भी समय क्यों ना दिया मिले, तो आपको ग्यारह साठ में से घटा देनी है। आई थिंक हमने चैप्टर को पूरे अच्छे से कवर कर लिया होगा, बिल्कुल बेसिक से बहुत अच्छे से हमने चीज़ों को कवर कर लिया है, ठीक है। एक छोटी सी चीज़ और इसके अंदर मैं बताना चाहता हूँ आपको, क्या जब हमने दर्पण वाला कर लिया, ग्यारह साठ में से घटाना, कोई भी समय आपको दिया ग्यारह साठ में, ग्यारह साठ में से आप घटाते जाएं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जब हमें वाटर इमेज देता है, वाटर इमेज का मतलब क्या है, अक्सर वाटर से क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते, लेकिन फिर भी हम ज्ञात कर लेते हैं। वाटर इमेज में क्या होता है मेरे भाई, वाटर इमेज में थोड़ा सा समय उल्ट पुलट दिखाई देता है।
वाटर इमेज में जब 12 बजे होते हैं तो वाटर में देखेंगे हम, हमें 6 बजे दिखाई देंगे, ठीक है। वाटर इमेज के अंदर साइड वाले दाएँ से बाएँ, बाएँ से दाएँ चेंज नहीं होता, लेकिन यानी कि बाएँ का बाएँ ही रहेगा, दाएँ का दाएँ ही रहेगा, वाटर इमेज के अंदर वही रहेगा, लेकिन उसमें उल्टा हो जाता, बाएँ वाला दाएँ में चला जाता था, दाएँ वाला बाएँ में दर्पण के अंदर। वाटर में 12 का 12 ही दिखाई, 12 का 6 हो जाएगा, 6 का 12 हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा। लेकिन इसके लिए हमारी ट्रिक ये कहती है, जब हमें निकालना हो वाटर में इमेज तो आप उसको छः बजकर तीस मिनट में से माइनस कर दीजिए। क्या करिए भाई, छः बजकर तीस मिनट में से उसको, सॉरी अठारह तीस से, अठारह बजकर तीस मिनट में से माइनस कर दीजिए तो आपका क्लियर और क्लियर आंसर आ जाएगा। ठीक है मेरे भाई, कोई भी समय आपको दिया, जैसे आपको दिया भाई आठ बीस है, समय है आठ बजकर बीस मिनट, और आपसे कहा गया इसी को अगर, इसी समय को अगर वाटर के अंदर देखा जाए तो हमारा समय क्या होगा। वाटर के अंदर आपको देखना है तो मेरे भाई अठारह तीस में से हम आठ बीस माइनस कर देंगे। जब आठ बीस माइनस करेंगे तो हमें दस बजकर दस मिनट वो समय दिखाई देगा। लगभग लगभग में वाटर के अंदर, वाटर के अंदर क्लियर इमेज नहीं बनती, क्लियर समय हम नहीं बता सकते, ये लगभग लगभग में आता है। तो वाटर के अंदर अगर देखा जाए, पानी के अंदर जो प्रतिबिंब बनेगा दस बजकर दस मिनट के लगभग हमें दिखाई देगा। एग्जैक्ट वैल्यू वाटर के अंदर हम नहीं निकाल सकते मेरे भाई। तो यहाँ तक हमने चीज़ों को कवर किया। उम्मीद करते हैं आपने जो क्लॉक का जो चैप्टर है वो बहुत अच्छे से और प्यार से समझा है। बिल्कुल धीरे धीरे हमने इसमें समझाने की कोशिश की है। बिल्कुल डेढ़ घंटे का समय हमें लगा है पूरे चैप्टर को कवर करने में। अब बात अब आपके ऊपर है कि आप इसके ऊपर कितनी प्रैक्टिस करते हैं, कितनी बार इसका रिवीजन करते हैं। चीज़ें बहुत आसान थी। थैंक यू, धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको चीज़ें समझ में आई है, वीडियो अगर समझ में आई है, एक एक क्वेश्चन आपको समझ में आया है, तो दोस्तों के साथ इस चीज़ को आप ज़रूर शेयर कीजिए। तो आज के लिए इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद। और ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ, और EXAM KRANTI के बिल्कुल अच्छे से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर एक नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। धन्यवाद।